कथा साहित्य में आपका स्वागत है। आइए आज सुनिए हिंदी साहित्य की सुप्रसिद्ध लेखिका डॉक्टर पुष्पा सक्सेना जी का लिखा उपन्यास, जिसका शीर्षक है देवयानी। हर रोज की तरह कमलकांत ड्राइंग रूम में बैठे समाचार पत्र पढ़ रहे थे। किशन चाय की प्याली लाया तो अखबार से नजर हटा चाय की प्याली मुंह से लगा ली। एक घूंट चाय ले फिर अखबार पर नजर डाली तो एक समाचार देख उनके चेहरे का रंग उड़ गया। खबर में प्रसिद्ध समाज सेवी अमरकांत की आकस्मिक मृत्यु की सूचना छपी थी। अखबार हाथ से छूट गया। सिर सोफे की पीठ से टिका, आंखें मूंद ली। उनकी ये हालत देख कुर्सियां साफ कर रहा किशन कमलकांत के बड़े बेटे शशिकांत को बुला लाया। पापा, क्या हुआ? आप ठीक तो हैं? किशन, पानी ला। शशिकांत के घबराए स्वर से कमलकांत ने आंखें खोली। आंखों से आंसुओं की धारा बह निकली। पापा, आप कुछ बोलते क्यों नहीं? अमर, हमारा अमर नहीं रहा शशि। मुश्किल से इतना कह सामने पड़ा अखबार शशि को थमा दिया। सूचना पढ़ शशिकांत स्तब्ध रह गया। घर में आग की तरह यह खबर फैल गई। अमर की मां दहाड़े मारकर रो पड़ी। रोते रोते अस्फुट शब्दों में किसी अभागिन कल्याणी को कोसती गई। खबर दो दिन पहले की थी, यानी अब तक अमर का नश्वर शरीर भी राख हो चुका होगा। किसने उसे मुखाग्नि दी होगी? हाँ, उसकी बेटी, शायद देवयानी नाम है उसका। क्या उसी ने पिता की चिता को अग्नि दी होगी? उस हाहाकार के बीच घर के बड़े बेटे शशिकांत के मन में एक सवाल उमड़ रहा था। अमर के ना रहने पर दोनों माँ बेटी क्या करेंगी? कहीं वे दोनों इस घर में तो नहीं आ जाएंगी? पर क्या माँ पापा उन्हें आश्रय देंगे? पिछले दस वर्षों से अमर घर से निष्कासित है। इस बीच उसकी चर्चा करना भी निषिद्ध रहा। पुरानी कहानी शशिकांत को अच्छी तरह याद है। राय बहादुर कमलकांत को अपने उच्च कुल गोत्र पर बड़ा अभिमान था। दो सुयोग्य बेटों के पिता के रूप में बिरादरी में उनका बहुत सम्मान था। बड़ा बेटा शशिकांत पीडब्ल्यूडी में इंजीनियर था और जब छोटे बेटे अमर ने प्रशासनिक परीक्षा में सफलता पाई तो मानो उनके सपने आकाश छूने लगे। शशिकांत का विवाह एक नामी परिवार की इकलौती बेटी से हो चुका था और आज वो एक पुत्र रोहन और पुत्री रितु का पिता था। कलेक्टर दामाद पाने के लिए धनी परिवारों की लाइन लग गई थी। कमलकांत कुछ निश्चय कर पाते कि गांव से वयोवृद्ध पिता की बीमारी की खबर आ गई। कमलकांत असमंजस में पड़ गए। पिता की गांव ना छोड़ने की जिद से वे परिचित थे। उन्हें शहर ला पाना असंभव था। एक जरूरी काम की वजह से उनका गांव जाना कठिन था। पिता की परेशानी का समाधान अमर ने आसानी से कर दिया।
आप परेशान ना हो पापा, मेरी ट्रेनिंग शुरू होने में अभी एक महीने का वक्त है। मैं बाबा की सेवा के लिए चला जाऊंगा। उन्हें क्या तू संभाल पाएगा अमर? कमलकांत शंकित थे। क्यों नहीं पापा, जब मैं छोटा था बाबा ने मुझे संभाला, अब उन्हें मेरी जरूरत है, मैं उन्हें अच्छी तरह संभाल लूंगा। अमर को अपने पर पूरा विश्वास था। हाँ हाँ, वो तो जानता हूं, तू अपने बाबा का लाडला पोता है। ठीक कहता है, शायद तू ही उन्हें संभाल सकता है। कमलकांत ने स्नेहपूर्ण स्वर में कहा। पैतृक गांव में पहुंचे अमर की आंखों के सामने पुरानी मीठी यादों की तस्वीरें उभरती आईं। दादी जब तक जीवित रहीं वे सब साल में दो बार होली दिवाली पर गांव जरूर आते। दादी का प्यार गांव के जीवन में मिठास भर देता। पेड़ से कच्चे पक्के आम अमरूद तोड़ने का मजा ही और होता। मां की मृत्यु के बाद कमलकांत ने बहुत कोशिश की पिता को अपने साथ शहर ले आए, पर बाबा तैयार नहीं हुए। उस घर में पत्नी की स्मृतियां थीं, कमलकांत के जन्म से जुड़ी यादें थीं। अंततः पिता को पुराने सेवक रामदीन के सहारे छोड़ वे सब परिवार शहर आ गए। अब कभी-कभी बाबा के पास कमलकांत हो आते। युवा होते पुत्रों के पास पढ़ाई का बोझ पड़ता गया और गांव जाने के लिए समय कम पड़ता गया। अमर को देख बाबा की आंखों में खुशी की चमक आ गई। चल, मेरी बीमारी ने मेरे अमर को तो बुला लिया। क्यों बाबा, तुमने ही तो हमें भुला दिया है, वरना क्या शहर में हमारे साथ ना रहते। तू नहीं समझेगा रे, इस घर के कोने कोने में पुरानी यादें हैं, उन्हें बटोर कर शहर कैसे जाऊं अमर? बाबा की आवाज भीग आई। रामदीन ने अमर के ठहरने की पूरी व्यवस्था कर रखी थी। बाबा को दलिया और दवा खिलाने के बाद जब अमर बिस्तर पर लेटा तो याद आया, दादी रात में कहानियां सुनाया करती थी। शशि को महाभारत और रामायण की कहानियां सुनना पसंद था, पर अमर मचल जाता। हमें ये कहानियां नहीं सुननी है, हमें भगत सिंह की कहानी सुनाओ। दादी प्यार से उसका सिर सहला आशीर्वाद देती, तो एक दिन जरूर भगत सिंह और सुभाष चंद्र बोस की तरह महान इंसान बनेगा। अमर के सोच में एक मीठे गीत ने बाधा डाल दी। किसी लड़की की मीठी आवाज में गाए गीत ने उसे सोच में डाल दिया। गांव में कौन ऐसी सुर साधना कर सकता है? सुबह रामदीन से पूछने का निर्णय ले अमर सो गया। दूसरी सुबह बाबा कुछ अच्छा महसूस कर रहे थे। बुखार के साथ खांसी में भी कुछ कमी आई थी। अमर को रात का गीत याद हो आया। रामदीन से पूछा, रामदीन, रात में कोई गीत गा रहा था। गांव में इतना अच्छा संगीत का ज्ञान होना ताज्जुब की बात है।
वो हमारे मास्टर जी की बेटी कल्याणी रही भैया, बड़ी गुणी बेटिया है, बाबा से उसे बहुत प्यार है। तुम नहीं जानते, जब तब आकर बाबा के काम करके हमारी मदद करती है। स्नेह से वृद्ध रामदीन का स्वर गदगद था। क्या गांव में कोई नए मास्टर जी आए हैं रामदीन? अरे नहीं भैया, वही मास्टर जी हैं जो बाबा के कहने पर तुम दोनों भाइयों को पढ़ाने आया करते थे। तुम उनके आने पर छिप जाया करते थे। रामदीन के झुर्रीदार चेहरे पर मुस्कान आ गई। हाँ, मुझे पहाड़े याद करना अच्छा नहीं लगता था और मास्टर जी बार बार पहाड़े रटाते थे। आज मास्टर जी से मिलकर आऊंगा। ठीक है, पहले दूध पीकर नाश्ता कर लो, तुम्हारा मनपसंद हलवा बनाया है। नाश्ता करने के बाद अमर गांव का चक्कर लगाने निकल गया। बाबा आराम कर रहे थे। घर लौटने की जल्दी का सवाल नहीं था। शुरुआती जाड़ों की गुनगुनी धूप से गांव नहाया हुआ था। मुक्त दृष्टि से गांव की शोभा निहारता अमर काफी दूर निकल आया। अचानक उसे प्यास महसूस होने लगी। चारों ओर नजर दौड़ाने पर पानी कहीं नजर नहीं आया। कहते हैं कुआं प्यासे के पास नहीं आता, पर उस दिन वो कहावत झूठी पड़ गई। सामने से दो युवतियां मटकों में पानी लिए आती दिखी थी। सिर और कमर पर मटकों के साथ सहज रूप में चलते रहना विस्मयकारी था। आगे बढ़ अमर ने अनुरोध कर ही डाला, क्या एक प्यासे को आपके मटके में से थोड़ा सा पानी मिल सकता है? अरे वाह, दो कोस दूर से ये पानी किसी को मुफ्त में पिलाने के लिए नहीं लाए हैं। इतनी ही प्यास लगी है तो नाक की सीध में चले जाओ, झरने से प्यास बुझा लेना। पहली युवती ने सीधा जवाब दिया। छी शन्नो, ऐसे नहीं कहते, प्यासे को पानी पिलाना तो पुण्य का काम है। दूसरी लड़की ने शांति से कहा। ए कल्याणी, तू अपना ज्ञान ना बखार, पानी मुफ्त में नहीं मिलता। शन्नो नाम की युवती ने शोखी से कहा। क्या गांव में मेहमान से पैसे लेकर पानी पिलाया जाता है? अमर ने ताज्जुब से पूछा। नहीं नहीं, मेहमान तो देवता समान होते हैं, लीजिए पानी पी लीजिए। कल्याणी नाम की युवती ने सिर का घड़ा उतार कमर के मटके से पानी की धार उड़ेली। अमर मीठा पानी पीता ही चला गया। हाय राम, ये कैसी प्यास है जी, कल्याणी का पूरा मटका ही खाली कर दिया। शन्नो ने आंखें नचाई। ओह, I am sorry, पानी इतना मीठा था और मुझे इतनी प्यास लगी थी, इसलिए पता ही नहीं लगा। आपका पूरा घड़ा खाली हो गया। अमर संकुचित था। कोई बात नहीं, हम फिर पानी ले आएंगे। नहीं नहीं, मुझे मटका दीजिए, मैं पानी भर लाऊंगा, अमर ने अनुरोध किया। ना ना कल्याणी, ऐसी गलती ना करना, वरना इनका क्या भरोसा, उसी पास वाली गंदी नदी से पानी भर लाएंगे, शन्नो ने चेतावनी दी। क्यों, क्या गांव में साफ पानी का अकाल पड़ गया है?
कहाँ से आएगा साफ पानी? नदी के पानी में शहर का कचरा बहकर आता है। कुएं के पानी पर भरोसा रखो तो बीमारी को दावत दो। धीमी आवाज में कल्याणी ने कहा। अच्छा, इसीलिए झरने से पानी लाना पड़ता है। साफ पानी तो सबसे पहली जरूरत है, उसका तो इंतजाम करना ही होगा। अमर सोच में पड़ गया। आप क्या इंतजाम कर पाएंगे? चार दिनों को मेहमान बनकर आए हैं, चले जाएंगे। वैसे किसके घर आना हुआ है? कल्याणी ने गंभीरता से कहा। राधाकांत जी का छोटा पोता अमर हूं। अच्छा लाओ, अपना घड़ा दे दो, अभी पानी ले आता हूं। ओह, आप बाबा के घर आए हैं, हमारी भूल माफ करना। हाँ, हम मेहमानों से काम नहीं कराते, शाम को मटके भर लाएंगे। चल शन्नो। अमर के जवाब की प्रतीक्षा किए बिना कल्याणी शन्नो को साथ ले चली गई। दोनों को जाते देखता अमर सोच में पड़ गया। शन्नो के मुकाबले कल्याणी गंभीर युवती थी। गांव में वैसी भाषा और शालीनता देख पाना एक अनुभव था। कल्याणी के सौम्य चेहरे में सादगी का आकर्षण था। अगर वो शहर में होती तो आधुनिक प्रसाधन उसे सुंदरी का खिताब जरूर दे देते। ना जाने किसकी बेटी है कल्याणी। बातों से लगता है वो पढ़ी लिखी है। शायद गांव की लड़कियों में शिक्षा का उजाला फैल गया है। ये तो शुभ संकेत है। दो चार लोगों से पता पूछ अमर मास्टर जी के घर पहुंच गया। घर के बाहर की दीवारों पर सुंदर मधुबनी शैली में बने चित्रों को देख अमर विस्मित था। दरवाजा खटखटाने पर जिस लड़की ने द्वार खोला उसे देख अमर चौंक गया। ये तो पानी पिलाने वाली लड़की कल्याणी थी। अरे आप यहाँ? कल्याणी भी विस्मित थी। मास्टर जी हैं? हाँ, आप बाबूजी से मिलने आए हैं? आइए, बाबूजी बैठक में हैं। कल्याणी ने अमर को बैठक में आमंत्रित किया। सादी सी बैठक में स्वच्छता और सुरुचि थी। बेंत की चार कुर्सियां और एक दीवान के अलावा बीच में एक मेज थी। मेज पर एक कलात्मक टोकरी में रखे ताजे हर सिंगार के फूल अपनी मीठी खुशबू बिखेर रहे थे। कुर्सी पर बैठे मास्टर जी पुस्तक पढ़ रहे थे। अमर के आने पर उन्होंने दृष्टि उठा देखा, पर पहचान न सके। कल्याणी ने परिचय कराया। बाबूजी, ये राधा बाबा के पोते हैं, आपसे मिलने आए हैं। अरे तुम शशि तो नहीं हो सकते, अमर होना। क्यों, ठीक पहचाना ना? मास्टर जी के चेहरे पर स्नेह भरी मुस्कान आ गई। आपसे गलती कैसे हो सकती है मास्टर जी? आदर से पांव छू अमर ने कहा। अरे कल्याणी बेटी, अमर के लिए पानी शरबत तो ला, प्यास लगी होगी। नहीं नहीं, उसकी जरूरत नहीं, एक मटका पानी पीकर आया हूं। अमर ने शरारती नजर पास खड़ी कल्याणी पर डाली।
इस बार बहुत दिनों बाद आए हो, क्या काम कर रहे हो? जी मास्टर जी, पहले तो पढ़ाई का बोझ था, फिर कंपटीशन की तैयारी की वजह से एक आध दिन के लिए ही गांव आ सका। आपके आशीर्वाद से इस बार प्रशासनिक सेवा में चुन लिया गया हूँ। वाह, ये तो बड़ी खुशी की बात है। ये खबर तो पूरे गांव के लिए गौरव की बात है। सुना कल्याणी, हमारा अमर कलेक्टर बन गया है। मास्टर जी सच्चे दिल से खुश थे। कल्याणी की पढ़ाई का क्या हाल है? गांव में तो लड़कियों की पढ़ाई का ठीक इंतजाम नहीं था। आज भी वही हाल है अमर। ना जाने कितनी अर्जियां दी, शहर जाकर खुद मिला, बार बार कहा लड़कियों के लिए बारहवीं तक की पढ़ाई की व्यवस्था कर दी जाए, पर नकार खाने में तूती की आवाज कौन सुनता है। कल्याणी ने मैट्रिक पास कर लिया है, अब घर पर ही बारहवीं की तैयारी कर रही है। मास्टर जी की आवाज में गर्व का पुट था। वाह, ये तो बड़ी अच्छी बात है। आप जैसे पिता के साथ कल्याणी बारहवीं ही क्यों, बीए एमए तक कर लेगी। अमर की बात में सच्चाई थी। नहीं बेटा, मेरा भी यही सपना था, पर शायद ये सपना सच ना हो सके। मास्टर जी ने लंबी सांस ली। ऐसा क्यों कह रहे हैं मास्टर जी? वो इसलिए कि तुम्हारे मास्टर जी कल्याणी की उच्च शिक्षा में मदद नहीं कर सकते। हालात की मजबूरियों की वजह से मैट्रिक के बाद बेसिक टीचर की ट्रेनिंग लेकर नौकरी करनी पड़ी। कल्याणी को बारहवीं की पढ़ाई में मैं मदद नहीं कर सकता। मास्टर जी उदास हो गए। निराश ना हो मास्टर जी, आपका सपना जरूर सच होगा। मैं यहाँ एक महीने तक रुक सकता हूँ। इस बीच कल्याणी की कठिनाइयों को दूर करने में मदद दे सकता हूँ। तुम्हारा बड़ा उपकार होगा बेटा। ऐसा ना कहे मास्टर जी, आप मेरे गुरु रहे हैं। गुरु का ऋण तो शिष्य कभी नहीं उतार सकता, पर अगर आपके लिए कुछ कर सका तो मेरा सौभाग्य होगा। आजकल तुम जैसे विचारों वाले लड़के कहाँ मिलते हैं अमर। जब समय मिले कल्याणी की मदद कर देना, बेचारी अपने आप पढ़ने की हिम्मत कर रही है। मास्टर जी ने कल्याणी पर प्यार भरी नजर डाली। तुम्हारी किस विषय में रुचि है कल्याणी? जी, मुझे समाजशास्त्र बहुत अच्छा लगता है, शर्माती कल्याणी ने जवाब दिया। तुम्हारी संगीत में भी तो रुचि है कल्याणी। अमर को कल्याणी का रात वाला गीत याद हो आया। संगीत को विषय की तरह नहीं, शौक की तरह लेती हूँ। आपने कैसे जाना मुझे संगीत प्रिय है? कल्याणी की बड़ी बड़ी आंखों में विस्मय था। कल रात तुम्हारा गीत सुन पाने का सौभाग्य मिल सका था कल्याणी। ओह, रात मेरी सहेली तारा की सगाई थी, सबकी जिद पर गाना पड़ा। कल्याणी के चेहरे पर लाज थी। हमारी बेटी अच्छी कलाकार भी है अमर। घर के बाहर इसी ने चित्रकारी की है। बड़े अच्छे चित्र बनाती है कल्याणी। बेटी, अमर को अपने बनाए चित्र तो दिखाना।
आप तो बेकार ही अपनी बेटी की बढ़ाई करते हैं बाबूजी। हमारे घरेलू चित्र क्या तारीफ लायक हैं? कल्याणी संकोच से भर गई। तुम खुद ही देखकर तय करना अमर, कल्याणी के चित्र तारीफ लायक हैं या नहीं। अपने चित्र दिखाती उन्नीस वर्षीय कल्याणी अल्हड़ बालिका बन गई। उत्साह से दिखाए गए चित्रों में राम कथा के अंश चित्रित थे। वाह, तुम तो बहुत अच्छी कलाकार हो। जानती हो आजकल विदेशों तक में ऐसे पारंपरिक चित्रों की मांग है। सच? कल्याणी विस्मित थी। दूसरे दिन से अमर कल्याणी को पढ़ाने मास्टर जी के घर जाने लगा। कल्याणी की मेधा और पढ़ाई में उसकी रुचि अमर को विस्मित करती। काश इस लड़की को शहर में अपनी प्रतिभा विकसित करने का मौका मिल पाता। गांव में रहते अमर को वहां की समस्याएं अनायास ही परेशान करने लगी। गरीबी, गंदगी, अशिक्षा, चिकित्सीय सुविधाओं का अभाव जैसी समस्याएं मुंह बाएं खड़ी थी। ग्राम प्रधान या बीडीओ से बात करने का खास नतीजा न निकलता देख अमर ने जिला कलेक्टर से मिलकर गांव की समस्याएं समझाई। अमर की पोजीशन जान कलेक्टर ने समस्याओं के समाधान संबंधी शीघ्र कार्रवाई के निर्देश दिए। अचानक एक रात सोए बाबा सुबह ना उठ सके। शहर से पूरा परिवार आ गया। बाबा की अर्थी के साथ पूरा गांव था। तीसरे दिन शुद्धि हवन के बाद जब कमलकांत का परिवार शहर वापसी की तैयारियां कर रहा था तो मास्टर जी ने अमर से कहा, अगर तुम चले गए तो गांव सुधार के लिए जो काम हो रहे हैं वो सब अधूरे रह जाएंगे। क्या कुछ दिन और नहीं रुक सकते? गौर करने पर मास्टर जी की बात की सच्चाई स्पष्ट थी। क्या भोले गांव वालों की जरूरतें पूरी कराना अमर का फर्ज नहीं था? ये सच था, जो भी काम शुरू हो रहे थे उनके पीछे अमर था। माता पिता के विरोध के बावजूद अमर ने गांव में रुकने का निर्णय ले लिया। कमलकांत ने सोचा ट्रेनिंग पर जाते वक्त अमर खुद ही घर वापस आ जाएगा। कुछ दिन उसे अपने मन की कर लेने दो। पर कमलकांत का सोचा कहाँ हो सका। गांव के मोह ने अमर को इस तरह बांध लिया कि उतनी बड़ी नौकरी छोड़ते उसे जरा सी तकलीफ नहीं हुई। प्रशासनिक सेवा का चांस छोड़ने की बात ने पूरे परिवार को चौंका दिया। पिता के सपने टूट गए। सबका समझाना बेकार गया। अमर ने गांव में रहकर ग्रामोद्धार का संकल्प ले डाला। स्कूल की मास्टरी ही करनी थी तो इतनी पढ़ाई की क्या जरूरत थी? पिता दहाड़े, पढ़ाई से ही तो अच्छे बुरे का ज्ञान होता है पापा। स्कूल की मास्टरी करके ना जाने कितने बच्चों का भविष्य संवार सकूंगा। शांत पर दृढ़ स्वर में अपनी बात कहकर अमर ने सबको चुप करा दिया।
अमर के गांव में रहने की जिद परिवार वालों ने दिल पर पत्थर रखकर मान ली, पर उसने तो गजब ही कर डाला। छोटी सी बीमारी से मास्टर जी की मौत के बाद कल्याणी के साथ विवाह करने की बात से उसने पिता को जबरदस्त धक्का पहुंचा दिया। नहीं, कभी नहीं, उस मामूली मास्टर की बेटी हमारे घर की बहू नहीं बन सकती। अपने खानदान का नाम मिट्टी में मिलाकर ही दम लोगे। पिता दहाड़े। हाँ, उस मनहूस लड़की के लिए हमारे घर में जगह नहीं है। माँ बाप नहीं रहे और खानदान में भी उसका कोई नहीं है। माँ ने विरोध किया। कल्याणी मनहूस नहीं, गुणवान लड़की है। उसमें इस घर की बहू बनने लायक सभी गुण हैं। अमर ने समझाना चाहा। चुप रहे, बंद कर अपना कल्याणी पुराण। मेरे जीते जी वो हमारी बहू नहीं बन सकती। मैं वचनबद्ध हूँ। मास्टर जी के अंतिम समय में मैंने बेसहारा कल्याणी का दायित्व लेने का वचन दिया है। ये क्यों नहीं कहता मास्टर की उस चालाक छोकरी ने तुझे अपने जाल में फंसा लिया है, इसीलिए कलेक्ट्री छोड़ गांव में बस गया। कमलकांत की आवाज में घृणा थी। कल्याणी के लिए ऐसे अपमानजनक शब्द मुझे सहन नहीं होंगे पापा। मैं उससे प्यार करता हूँ। सच्चाई ये है, कल्याणी इस विवाह के लिए तैयार नहीं है, पर यह मेरा अपना निर्णय है। वाह, ये तो नई बात है। उस लड़की की औकात ही क्या है जो हमारे बेटे से शादी के लिए तैयार ना हो। व्यंग से कमलकांत के ओंठ फैल गए। वो एक स्वाभिमानी लड़की है पापा, उसका डर ठीक था। मेरे परिवार वाले उसे अपने घर की बहू बनाने को तैयार नहीं होंगे। अगर उसे इतनी समझ है तो क्या तेरी अकल पर पत्थर पड़ गए हैं? बहुत हो गया, अब गांव छोड़ वापस आ जा। अब गांव ही मेरा कर्म क्षेत्र है और कल्याणी मेरी जीवन संगनी बनेगी, ये मेरा दृढ़ निश्चय है। अगर तेरी यही जिद है तो याद रख, अगर तूने उस लड़की से शादी की तो तेरे साथ हमारा रिश्ता हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा। ठीक है पापा, आपको कल्याणी के साथ ही मुझे स्वीकार करना होगा। अगर आपको मेरी शर्त मंजूर नहीं तो मैं हमेशा के लिए जा रहा हूँ। माँ के रोने और विनती के बावजूद अमर रुका नहीं था। तब से आज तक उस बात को बारह बरस बीत गए। अमर को पुरखों की हवेली में रहने ना देने की जिद में कमलकांत ने पुरखों की गांव वाली हवेली भी बेच डाली। अमर को रहने के लिए मास्टर जी का दो कमरों वाला घर ही काफी था। कमलकांत को विश्वास था गांव की तकलीफों से घबराकर अमर वापस आ जाएगा, पर अमर ने कभी भी पलटकर गांव का रुख नहीं किया। दूसरों के मुंह से वे सुनते रहे, पूर्वजों के गांव के कायाकल्प के लिए अमर कृत संकल्प है। अशिक्षा, स्वास्थ्य, पानी और गंदगी जैसी समस्याओं को दूर करने के साथ गांव वालों की गरीबी दूर करने के लिए सरकारी योजनाएं लागू करा रहा है। गांव वालों के बीच उसे देवता का दर्जा मिला हुआ है। बेटे की तारीफें सुन कमलकांत और उनकी पत्नी अमर को देखने को बेचैन हो उठते, पर कल्याणी के कारण वे उसके पास ना जा सके।
अमर के घर आने का सवाल ही नहीं उठता था। उसने तो साफ कह दिया था, कल्याणी के बिना वो घर में कदम नहीं रखेगा। अमर के घर बेटी का जन्म हुआ, इसकी खबर भी गांव के चौधरी से ही मिली थी। चौधरी अमर को आशीष दे न थकते। कमलकांत जी बहुत भाग्यवान हैं जो उन्हें अमर जैसा बेटा मिला है। पुत्र की मृत्यु का शोक मनाते एक सप्ताह भी नहीं बीता था कि गांव के चौधरी के साथ कल्याणी और उनके अमर की बेटी देवयानी उनके घर आ पहुंची। देवयानी के उदास निष्प्रभ चेहरे पर बुद्धि प्रदीप्त आंखें अनायास ही अमर की याद दिला गईं। विषाद की प्रतिभा सरीखी कल्याणी ने आंसू भरी आंखों के साथ सास ससुर के पांव छूने चाहे तो दोनों ने पांव पीछे खींच अस्फुट शब्दों में न जाने क्या कहा। चौधरी ने स्थिति स्पष्ट कर दी। अमर बाबू तो देवता थे, उन्होंने तो गांव की काया ही पलट दी। ये तो गांव वालों का ही दुर्भाग्य था, अमर बाबू छोड़कर चले गए। ना जाने कैसा जानलेवा बुखार चढ़ा, हजार जतन के बाद भी पारा नीचे ही नहीं उतरा। डॉक्टर कुछ नहीं कर सका? भर्राए गले से कमलकांत इतना ही पूछ सके। अब क्या कहें, हमारी किस्मत ही खराब थी। डॉक्टर बाबू किसी शादी में कहीं दूर के शहर गए हुए थे। कंपाउंडर से जो बन पड़ा किया। शहर लाने का वक्त अमर बाबू ने दिया ही कहाँ। सोचा गया बुखार है, चला जाएगा। चौधरी ने लंबी सांस ली। ये सब इसी की वजह से हुआ है, मेरा बेटा बेइलाज चला गया। कल्याणी पर जलती दृष्टि डाल अमर की मां रो पड़ी। ऐसी बात नहीं है माँ जी, कल्याणी बिटिया ने तो उस दिन से दाना पानी ही छोड़ दिया है। होनी को कौन टाल सकता है। अमर बाबू गांव के अस्पताल को बढ़ाना चाह रहे थे। शहर से दो नए डॉक्टर आने वाले थे, पर होनी को कुछ और ही मंजूर था। चौधरी ने अंगोछे से आंसू पोंछ डाले। हम यहाँ नहीं रहेंगे, हम अपने घर जाएंगे माँ। देवयानी ने बात कहकर दृढ़ता से ओंठ भींच लिए, ठीक वैसे ही जैसे अपनी तकलीफ छिपाने को अमर होंठ भींच कर दर्द सह जाता था। नहीं देवयानी बिटिया, अब यही तुम्हारा घर है, ये तुम्हारे बाबा दादी हैं। चौधरी ने देवयानी को समझाना चाहा। नहीं, हमारा इन दोनों से कोई रिश्ता नहीं है, इन्हें तुम वापस ले जाओ चौधरी, रूखी आवाज में कमलकांत ने कहा। साहब जी, इस बिटिया की क्या गलती है? ये तो आपके बेटे की आखिरी निशानी है। क्या इसमें आपको अपने बेटे की झलक नहीं मिलती? कमलकांत की दृष्टि देवयानी पर पड़ी तो वे चौंक उठे। बिल्कुल अमर जैसा सौम्य तेजस्वी चेहरा, वैसे ही आंखों में कुछ कर गुजरने की आग जैसे धधक रही थी।
निशब्द कल्याणी ने कमलकांत के हाथ में एक चिट्ठी पकड़ा दी। चिट्ठी अमर की थी। पिता के सामने कभी न झुकने के उसके निर्णय को बेसहारा युवा पत्नी और मासूम बेटी के भविष्य ने झुकने को विवश कर दिया। पत्र में चंद पंक्तियां थीं। पूज्य पापा, पिछले कुछ दिनों से तबीयत ठीक नहीं चल रही है। ना जाने क्यों ऐसा आभास सा हो रहा है मानो मेरा अंत निकट है। ये पत्र कल्याणी के पास आपके नाम छोड़ रहा हूँ। अगर कभी मैं ना रहूं तो इसे आप तक पहुंचाना उसका दायित्व है। एक अनुरोध है, अपने इस नालायक बेटी की गलती की सजा कल्याणी और देवयानी को मत दीजिएगा। मेरे अपराध में इनकी कोई भागीदारी नहीं है। अगर मैं ना रहा तो इन दोनों को अपनी शरण में ले लीजिएगा। इन्हें अकेले छोड़ना सुरक्षित नहीं होगा। आपके प्रति अपने कर्तव्य नहीं निभा सका, इसका दुख है। बहुत सी गलतियों के लिए आपसे क्षमा मिली है, इस बार भी माफ करेंगे ना? आपका लाडला बेटा अमर। चिट्ठी के एक एक शब्द में मानो अमर साकार था। दिवंगत बेटे की अंतिम इच्छा का तिरस्कार कर पाना संभव नहीं था। कल्याणी और देवयानी को घर में जगह जरूर दे दी गई, पर उनके प्रति दुर्भाव में कमी नहीं आई। जब तब बेटे की मौत के लिए कल्याणी को जिम्मेदार ठहरा सास ताने देकर भड़ास निकालती रहती। जेठ और जेठानी की आंखों में तो खटकती ही, उन्हें डर जो था कहीं पिता की जायदाद में से देवयानी को भी हिस्सा ना मिल जाए। हवेली जैसे घर में एक छोटा सा कोठरीनुमा कमरा देख देवयानी को अपने पिता का खुला छोटा सा प्यारा घर याद हो आया। माँ, बाबा का घर इतना बड़ा है, पर हमें ये छोटा सा कमरा क्यों दिया गया है? इसकी खिड़की इतनी छोटी है कि हवा भी नहीं आएगी। ऐसे नहीं कहते देवयानी, अब हमारा यही घर है, हम दोनों के लिए इतनी जगह काफी है बेटी। माँ की आंसू भरी आंखें देखकर देवयानी जैसे सब समझ गई। हाँ माँ, हमारे लिए ज्यादा जगह क्यों चाहिए, हम दो ही तो हैं, पापा तो चले गए। कल्याणी बेटी को सीने से चिपटा रो पड़ी। कल्याणी की आंखों में झरते आंसुओं को अपनी हथेली से पोंछती देवयानी ने माँ को बच्चों सा दिलासा दिया। पापा कहते थे, रोना अच्छी बात नहीं है माँ, बड़े होकर हम तुम्हारे लिए खूब बड़ा सा घर बनवाएंगे। आदत के अनुसार पहली सुबह देवयानी पांच बजे सवेरे उठ गई। गांव में रोज अमर के साथ ताज़ी हवा में घूमने के बाद झरने के ठंडे पानी से हाथ मुंह धो उगते सूर्य को प्रणाम कर घर लौटती थी। कल्याणी उनके लिए गर्म दूध का ग्लास तैयार रखती। इस नए घर में सुबह छह बजे तक सन्नाटा था।
सात बजते बजते रोहन और रितु को स्कूल भेजने की तैयारी का शोर शुरू हो गया। कल्याणी कमरे में पूजा कर रही थी। आवाजें सुन प्रसन्न मुख देवयानी बाहर आ गई। रोहन और रितु स्कूल यूनिफॉर्म पहने तैयार थे। मेज पर दोनों के लिए दूध के गिलास रखे हुए थे। दादी दोनों से दूध पीने के लिए मनोहार कर रही थी। रितु ने मुंह बनाकर दूध के प्रति वितृष्णा जताई तो देवयानी ताज्जुब में पड़ गई। चट मेज से दूध भरा गिलास उठा एक सांस में दूध खत्म कर विजयी निगाह से रितु को देखा था। देखा रितु दीदी, हम कितनी जल्दी दूध पी लेते हैं। चेहरे पर हंसी आ भी ना पाई थी कि रागिनी ताई का जोरदार थप्पड़ देवयानी के गाल पर आ पड़ा था। भुक्कड़ लड़की रितु का दूध पी गई, दूसरे के हिस्से की चोरी करते शर्म नहीं आती। हमने चोरी नहीं की, रितु दीदी को दिखाना चाहते थे हम कितनी जल्दी दूध पी सकते हैं। रोती देवयानी के गाल पर उंगलियां उभर आई थी। दादी ने वहीं से दासी को आवाज दी थी, कमली इस भुक्कड़ लड़की को चाय दे दे, देख रात की रोटी पड़ी हो तो वो भी दे दे, ना जाने कहाँ की पेटू आई है। नहीं, हम बासी रोटी नहीं खाते। सुबकती देवयानी इतना ही कह सकी। ओहो, तो क्या महारानी जी गांव में मोहन भोग खाती थी? सुना अम्मा जी, ये गांव की छोकरी कैसे बातें बनाती है। रागिनी के चेहरे पर आक्रोश झलक आया था। अपमान से देवयानी की आंखें जल उठी। उसके पापा कहते थे बच्चों को चाय नहीं पीनी चाहिए, पर उस दिन के बाद से देवयानी को जो मिल जाता गले से नीचे उतार लेती। दो चार दिनों में ही कल्याणी अपनी स्थिति समझ गई। घर में उसकी स्थिति पुत्रवधू की नहीं, दास दासी से भी बदतर थी। कम से कम उनसे नफरत तो नहीं की जाती। देवयानी को ये समझ पाना मुश्किल लगता, घर के दूसरे लोग और उसके समवयस्क उससे बात क्यों नहीं करते। रोहन और रितु के पास जाने पर वे उसे हिकारत की निगाह से देख मुंह मोड़ लेते। देवयानी गांव के स्कूल की सबसे मेधावी छात्रा थी। उसे पिता की बुद्धि और मां का सौम्य सौंदर्य मिला था। ना जाने क्यों उसे स्कूल भेजने की बात कोई नहीं सोचता। रितु और रोहन को ललक से स्कूल जाते देखती। कभी कभी रितु या रोहन उससे अपना बैग कार तक पहुंचाने को कहते तो देवयानी खिल जाती। बैग उठाए देवयानी मानो खुद को स्कूल जाता महसूस करती। बार बार अपनी पुरानी किताबों के पृष्ठ पलटती देवयानी थक चुकी थी। माँ, हम भी रितु दीदी के साथ स्कूल जाएंगे, हमें घर में अच्छा नहीं लगता। अच्छा बेटी, तेरे बाबा से बात करूंगी। सच्चाई ये थी, ससुर से कुछ मांगने का कल्याणी में साहस नहीं था। वो तो उनकी निगाह में अपराधिन थी जिसने उनके बेटे को उनसे छीना था।
एक दिन रितु की किताब पढ़ती देवयानी ऐसी अभिभूत थी कि रितु का आना उसे पता ही नहीं चला। अपनी किताब देवयानी के हाथ में देख रितु का पारा चढ़ गया। गुस्से में किताब छीनने के प्रयास में किताब का एक पृष्ठ फट गया। अब तो रितु ने घर सिर पर उठा लिया। मम्मी, इस लड़की ने मेरी किताब फाड़ दी, इसे घर से निकाल दो। बेटी को रोता देख बिना कुछ पूछे रागिनी ने देवयानी को धुन डाला। जिसका खाएगी उसी को परेशान करेगी। खबरदार जो कभी आगे से रितु या रोहन के कमरे में पैर भी धरा, बहुत मारूंगी। जो फिर रितु की किताब चोरी से पढ़ी। देवयानी स्तब्ध रह गई। शरीर की चोट से ज्यादा उसके मन पर जो चोट लगी उसे मां से छिपाए रखने की समझ उसमें आ गई थी। दुखी मां को और दुख पहुंचाने से क्या फायदा। जिस दिन देवयानी को रितु की पुरानी फ्राकें पहनने को दी गई, वो विद्रोह कर बैठी। हम पुरानी फ्रॉकें नहीं पहनेंगे, हमें भी नई फ्रॉक चाहिए। ऐसा नहीं कहते बेटी, बड़ी बहन की फ्रॉक पहनने से कोई छोटा थोड़े ही हो जाता है। माँ के कहने पर देवयानी ने वो ढीली ढाली लंबी फ्रॉक पहन ली, पर उसे देख रोहन का हंसते हंसते बुरा हाल हो गया। ए रितु, देख हमारे घर एक बंदरिया आई है, नाच बंदरिया नाच। दोनों भाई बहनों की हंसी ने देवयानी को रुला दिया। उसके बाद देवयानी ने रितु की फ्रॉक कभी नहीं पहनी। उस दिन रितु अपने खाने का डिब्बा स्कूल ले जाना भूल गई। रागिनी परेशान थी, कैसे रितु के पास डिब्बा पहुंचाए। अचानक सामने खड़ी देवयानी को देख उसे समस्या का समाधान मिल गया। देवयानी के हाथ खाने का डिब्बा थमा निर्देश दिए थे, देख ये डिब्बा रितु के हाथ में ही देना, वो पांचवी क्लास में है। और हाँ, भूल कर भी ये मत कहना तेरा रितु से कोई नाता है। पूछने पर कह देना तू गांव से आई है, समझ गई ना? हामी में सिर हिला देवयानी रितु के स्कूल उड़कर पहुंच जाना चाहती थी। रितु का स्कूल देख देवयानी विस्मित रह गई। ये तो एक नई दुनिया थी। इतना बड़ा स्कूल, इतने बड़े खेल के मैदान और इतने ढेर सारे हंसते खिलखिलाते बच्चे। काश देवयानी भी उनमें से एक होती। पांचवीं कक्षा के बाहर खड़ी देवयानी कक्षा में पढ़ाए जाने वाले पाठ को सुनती अपना स्कूल जाने का मकसद भूल गई। टीचर ने एक सवाल पूछा। क्लास के बच्चों में से किसी का हाथ जवाब देने के लिए नहीं उठा। बाहर खड़ी देवयानी से नहीं रहा गया। मीठी आवाज में पूछा, टीचर जी हम इसका जवाब बता सकते हैं, बताएं। हाँ हाँ जरूर बताओ, पर तुम कौन हो, यहाँ बाहर खड़ी हो? टीचर ने ताज्जुब से देवयानी को देखा। सवाल का ठीक जवाब देकर देवयानी ने बताया, वो रितु का डिब्बा पहुंचाने आई है।
तुम कहाँ पढ़ती हो देवयानी? हम गांव में पढ़ते थे, शहर आकर हम स्कूल नहीं जाते। माँ कहती हैं जिसके पापा नहीं होते वो पढ़ने नहीं जाते। देवयानी का उदास मुंह देखकर टीचर का मन भर आया। देवयानी के सिर पर प्यार से हाथ धरकर कहा, ये सच नहीं है देवयानी, तुम एक बुद्धिमान लड़की हो, तुम्हें खूब पढ़ना चाहिए, भगवान तुम्हारी मदद जरूर करेंगे। उत्साह से उमगती देवयानी ने टीचर की बात बताकर माँ से कहा, वो जरूर पढ़ेगी, भगवान जी जरूर उसकी मदद करेंगे। कल्याणी की आंखें छलछला आईं। आज अगर अमर होते तो क्या उनकी दुलारी बेटी की ये स्थिति होती? अमर तो कल्याणी को भी बीए की परीक्षा दिलाने को तैयार कर रहे थे, पर बेटी के जन्म के बाद कल्याणी का स्वास्थ्य खराब हो गया और पढ़ाई पूरी ना हो सकी। अमर का कहना था, औरत को इस लायक बनना चाहिए कि जरूरत के वक्त किसी पर आश्रित ना रहे। काश कल्याणी बीए करके अपने पांव पर खड़ी हो पाती। अचानक कल्याणी जैसे चैतन्य हो आई। जो उसके साथ हुआ उसकी बेटी के साथ नहीं होना चाहिए। कल्याणी को अपने सामने देख कमलकांत चौंक गए। धीमी आवाज में कल्याणी ने विनती की, एक विनती है पापा जी। क्या कहना चाहती हो? रूखे स्वर में कमलकांत ने पूछा। वो देवयानी को खूब पढ़ाना चाहते थे, कहते थे उसे डॉक्टर बनाएंगे। उनकी ये इच्छा आप ही पूरी कर सकते हैं पापा जी। कल्याणी का स्वर निरीह हो आया। मैं क्या कर सकता हूँ? आवाज में फिर वही रूखापन था। देवयानी को स्कूल में दाखिल करा दीजिए, मैं घर का सारा काम करूंगी, जो कहेंगे वैसा करूंगी। देवयानी का भविष्य बना दीजिए। कल्याणी की आंखें भर आईं। दूसरे दिन खाने की मेज पर कमलकांत ने शशिकांत से कहा, मेरे ख्याल से देवयानी को स्कूल भेजा जाना चाहिए। शशि, तुम रितु के स्कूल में देवयानी का भी नाम लिखा दो। क्या आप क्या कह रहे हैं पापा? रितु के स्कूल की फीस कितनी भारी है, क्या आप जानते हैं? वाह पापा जी, गांव की लड़की को आप उतने बड़े अंग्रेजी स्कूल में भेजना चाहते हैं। वो भला वहां की लड़कियों के सामने सिर उठाकर बात कर पाएगी? अगर पैसा फालतू है तो कहीं दान कर दीजिए। रागिनी की आवाज का रोष छिपा नहीं था। अरे, इनकी तो उम्र के साथ बुद्धि ही खत्म होती जा रही है। उस देहाती लड़की को मेम साहब बनाना चाहते हैं। कमलकांत की पत्नी ने भी बेटे बहू का साथ दिया। अगर रितु के स्कूल में नहीं पढ़ सकती तो किसी दूसरे स्कूल में तो नाम लिखाया जा सकता है। आखिर लड़की को अनपढ़ तो नहीं रखा जा सकता है। ठीक है, पास ही में सरकारी स्कूल है, ड्राइवर से कह दूंगा उसका नाम उसी स्कूल में लिखा दे।
पहले दिन स्कूल जाती देवयानी का चेहरा खुशी से चमक रहा था। स्कूल घर के पास ही था, इसलिए पैदल जाना आसान था। घर के दास दासियों के पास देवयानी को पहुंचाने लाने के लिए व्यर्थ का समय कहाँ था। कल्याणी ने खुशी खुशी ये दायित्व ले लिया। रागिनी ने ताना देकर कहा, हाँ हाँ, इसी बहाने कल्याणी बाहर की सैर कराया करेगी। स्कूल की बातें देवयानी पूरे उत्साह से सुनाती। उसकी टीचर महिमा दीदी बहुत अच्छी हैं। वो देवयानी को बहुत प्यार करती हैं। पहली ही परीक्षा में हर विषय में पूरे अंक लाकर देवयानी ने महिमा जी को विस्मित कर दिया। तुम्हें घर में कौन पढ़ाता है देवयानी? अब तो कोई नहीं पढ़ाता। जब तक पापा थे वे मुझे ही नहीं पूरे गांव के बच्चों को पढ़ाया करते थे दीदी, गर्व से देवयानी ने बताया। तुम्हारी माँ तुम्हें नहीं पढ़ाती देवयानी? माँ को घर के बहुत सारे काम करने पड़ते हैं दीदी, उन्हें पढ़ाने का वक्त कहाँ से मिलेगा? देवयानी के चेहरे पर उदासी छा गई। क्यों, तुम्हारे घर के और लोग काम नहीं करते? नहीं दीदी, घर के नौकर ताई और दादी के कहने से काम करते हैं। माँ को सबका काम करना होता है, माँ की मदद कोई नहीं करता। देवयानी के उज्जवल मुंह पर उदासी की छाया तैर गई। ऐसा क्यों देवयानी? हमारे पापा जो नहीं है दीदी। देवयानी की गंभीरता से कही गई बात ने महिमा जी के दिल को छू लिया। ये नन्ही बच्ची अपनी स्थिति से कैसे समझौता कर रही है। उस दिन के बाद से महिमा जी देवयानी पर विशेष ध्यान देने लगी। खाने की छुट्टी के वक्त देवयानी के डिब्बे में रूखी रोटी और शायद रात की बासी सब्जी देख महिमा जी देवयानी की स्थिति पूरी तरह समझ गई। देवयानी की मेधा उन्हें विस्मित करती। एक बार बताई गई बात देवयानी के मस्तिष्क में कंप्यूटर की तरह अंकित हो जाती। आठवीं की परीक्षा में देवयानी को हर विषय में पूरे अंक मिले थे। पहले नंबर पर आई देवयानी ने अपना रिपोर्ट कार्ड बाबा को बड़े उत्साह से दिखाया। बाबा, हम पूरे क्लास में फर्स्ट आए हैं। महिमा दीदी कहती हैं हमें कुछ बनके दिखाना है। रिपोर्ट कार्ड देखते कमलकांत की आंखों में चमक आ गई। उनका अमर भी हमेशा पहले नंबर पर आता था। चाय पीते कमलकांत जी ने सबको बताया, देवयानी अपने क्लास में फर्स्ट आई है, उसे कुछ इनाम मिलना चाहिए। क्यों नहीं, उस स्कूल में पढ़ने वालों में देवयानी की स्थिति अंधों में काने राजा वाली ही तो है। रितु के स्कूल में पढ़ती तो देखते। व्यंग से रागिनी ने ओंठ टेढ़े किए। अगर हम रितु दीदी के स्कूल में पढ़ते तो भी हम फर्स्ट आते ताई। हम हमेशा पहले नंबर पर रहे हैं। कुछ अभिमान और खुशी से देवयानी ने जवाब दिया। हाय राम, जरा देखो तो, बित्ते भर की छोकरी और गज भर की जुबान, बड़ों से बात करने की तमीज नहीं है। रागिनी का क्रोध फूट पड़ा।
अरे, सब माँ का सिखाया पढ़ाया है, ऊपर से चुप रहती है पर अंदर से पूरी घुन्नी है। अमर की माँ ने हामी भरते हुए कल्याणी के प्रति अपना आक्रोश जताया। नहीं, माँ हमें कभी गलत बात नहीं सिखाती। देवयानी की आंखें छलछला आईं। उस बहसा बहसी में देवयानी के इनाम की बात वैसे ही आई गई हो गई। उस दिन के बाद से देवयानी अपना पूरा ध्यान पढ़ाई में लगाने लगी। उसके पापा कहते, अगर मन में पढ़ने की इच्छा हो तो कहीं भी स्कूल लग सकता है। पापा जब भी दूसरे गांव तक ऊंट पर जाया करते तो साथ जा रही देवयानी को भूगोल और गणित के पाठ पढ़ाया करते। ना जाने कितनी कविताएं तो उसने ऊंट की सवारी में ही याद की थी। देवयानी ने जब ये बात रितु और रोहन को बताई तो वे ठठाकर हंस पड़े। भला ऊंट की पीठ पर भी स्कूल लग सकता है। देवयानी को चिढ़ाने के लिए अब उन्हें एक और बात मिल गई। अब उसका नया नाम ऊंट वाली लड़की पड़ गया। बिना प्रतिवाद किए देवयानी ने सबसे अपने को काट लिया। अब पुस्तकें ही उसकी मित्र थीं। महिमा जी उसे नई नई किताबें देती और देवयानी उन्हें पा खिल जाती। धीमे धीमे देवयानी के जरिए महिमा जी को देवयानी और उसकी माँ की वास्तविक स्थिति ज्ञात हो गई। देवयानी की बातों में उनका अपना अतीत झांकता लगता। देवयानी की तरह कभी वे भी चाचा के आश्रय में रहने को बाध्य हुई थी, पर देवयानी तो अपने पिता के घर में ही तिरस्कृत थी। महिमा जी की आंखों के सामने उनके अतीत के चित्र उभरते आ रहे थे। पिता की आकस्मिक मृत्यु के बाद आठवीं कक्षा पास मां के सामने अपनी तीन बेटियों का पेट भरने की समस्या थी। चाचा को माँ और बेटियां फूटी आंखों न सुहाती। मरने वाले खुद तो चले गए, अपना बोझा हमारे सिर छोड़ गए। चार चार प्राणियों का पेट भरना क्या आसान बात है। चाची मोहल्ले की औरतों के सामने अपना दुखड़ा रोती। सच्ची बात तो महिमा को कुछ दिनों बाद समझ में आई। पिता की मृत्यु के बाद भोली माँ से जायदाद के कागजों पर धोखे से दस्तखत करा उन सबका हिस्सा चाचा ने हड़प लिया। दिन रात काम करने के बाद भी बचे खुचे खाने पर ही संतोष करना पड़ता। तीनों लड़कियां जल्दी ही अपनी स्थिति समझ गई थी। माँ से उन्होंने कभी कोई मांग नहीं की। चाचा के घर के पास समाज सेविका शांता बहन जी आसपास की लड़कियों को पढ़ाया करती थी। एक दिन महिमा उनके पास पहुंच गई। हम भी पढ़ना चाहते हैं बहन जी। वाह, ये तो बड़ी अच्छी बात है। कुछ पढ़ना लिखना जानती हो? बहन जी ने प्यार से पूछा। नवीं पास की थी, मैट्रिक की परीक्षा की तैयारी की थी, पर बाबूजी नहीं रहे। कोई बात नहीं, इस साल तुम मैट्रिक की परीक्षा दे सकती हो। कैसे बहन जी? चाची हम बहनों को पढ़ाई की इजाज़त नहीं देंगी। ये जिम्मेदारी मेरी है, मैं तुम्हारे चाचा चाची से बात कर लूंगी।
चाचा के घर आई शांति बहन जी उन चारों की स्थिति देख द्रवित हो गई। चाची को समझाया, लड़कियां पढ़ लिख कर चार पैसे कमा सकती हैं, वरना उन्हें पूरी जिंदगी ढोना होगा। बात चाची की समझ में आ गई। सुबह जल्दी उठकर तीनों बहनें घर के काम निपटा शांता बहन जी के पास पढ़ने जाने लगी। महिमा की माँ बहुत सुंदर कशीदाकारी और सिलाई जानती थी। शांता बहन जी ने माँ को रात की कक्षा में पढ़ाना शुरू कर दिया। तकलीफें उठाकर भी अंततः तीनों की मेहनत रंग लाई। महिमा ने बीए परीक्षा पास कर ली और माँ ने मैट्रिक की परीक्षा पास करके सिलाई कढ़ाई में डिप्लोमा ले लिया। शांता बहन जी के सहयोग से माँ को एक सिलाई स्कूल में नौकरी मिल गई। महिमा ने प्राइवेट स्कूल में नौकरी करते हुए टीचर्स ट्रेनिंग भी पूरी कर ली। माँ बेटी दोनों की नौकरी के बाद शांता बहन जी ने उन्हें अलग घर में रहने की सलाह दी थी। महिमा जी को याद है वो दिन उन सबके लिए कितनी बड़ी खुशी का दिन था। माटी के गणेश जी की स्थापना कर उन्होंने नई जिंदगी की शुरुआत की थी। आज महिमा जी, उनकी माँ और बहनें नौकरी करके आत्मसम्मानपूर्ण जीवन जी रही हैं। महिमा जी को महसूस हुआ उन्हें जो जीवन शांता बहन जी की मदद से मिला है, उनका फर्ज है वैसा ही जीवन देवयानी और उसकी माँ को दिलाने में सहयोग दे। दो दिन बाद घर की छुट्टी के बाद महिमा जी ने देवयानी से कहा, देवयानी आज मुझे अपने घर ले चलोगी? आप हमारे घर चलेंगी दीदी? खुशी से देवयानी का मुंह चमक उठा। हाँ देवयानी, ले चलोगी अपने घर? जरूर दीदी, पर हमारा कमरा बहुत छोटा है, हम बस दो ही लोग हैं ना। तुरंत अपने छोटे कमरे के लिए देवयानी ने सफाई दे डाली। देवयानी के साथ कल्याणी के पास पहुंच महिमा जी ने कल्याणी को चौंका दिया। अरे आप यहाँ? कल्याणी हड़बड़ा सी गई। क्यों, क्या एक बहन अपनी दूसरी बहन के घर नहीं आ सकती? सहास्य महिमा जी ने कहा। नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है। मुझे अपनी बहन कहकर आपने मेरी जिंदगी की एक बहुत बड़ी कमी पूरी कर दी। कल्याणी की आंखों में आंसू झिलमिला उठे। ठीक है, तो आज से हमारा रिश्ता पक्का हुआ। हम दोनों बहनें हैं और देवयानी, मैं तुम्हारी मौसी हूँ। अब तुम मुझे दीदी नहीं मौसी कहोगी, समझी? समझ गई मौसी, मुस्कुराती देवयानी ने सबको हंसा दिया। महिमा जी ने कमरे में दृष्टि डाली तो एक अलमारी में समाजशास्त्र, हिंदी आदि की किताबें देखकर पूछ बैठी, ये किताबें क्या देवयानी के पापा की हैं? नहीं, वो चाहते थे हम बीए करके अपने पांवों पर खड़े होने लायक बन सकें। ये सब हमारी किताबें हैं। वाह, मतलब तुमने बीए की पढ़ाई की तैयारी की थी? हाँ, पर बीच में देवयानी के जन्म के बाद मेरा स्वास्थ्य इतना खराब हो गया कि परीक्षा नहीं दे सकी। उसके बाद तो वो खुद ही चले गए। कल्याणी का स्वर भीग गया।
अमर जी की इच्छा पूरी करना क्या तुम्हारा फर्ज नहीं बनता है कल्याणी? मतलब मैं समझी नहीं महिमा। अमर जी तुम्हें आत्मनिर्भर बनाना चाहते थे और तुम पराश्रयी जीवन जी रही हो। क्या ये जीवन उनकी इच्छा का अपमान नहीं है? मैं क्या कर सकती हूँ? मेरी स्थिति बहू की नहीं, एक आश्रिता की है महिमा। तो अपनी इस स्थिति को सुधारो कल्याणी, तुम्हें भी सम्मानपूर्ण जीवन जीने का अधिकार है। मैं क्या करूं महिमा? कल्याणी का स्वर करुण था। इन किताबों पर जमी धूल झाड़कर भूले हुए पाठ दोहराओ कल्याणी। अगले वर्ष तुम्हें बीए की परीक्षा देनी है। सच मौसी, क्या माँ भी पढ़ेगी? देवयानी ताली बजाकर हंस पड़ी। कल्याणी की आंखों के सामने एक नई दुनिया की तस्वीर खोलकर महिमा जी चली गई। कल्याणी के साथ देवयानी ने अलमारी से पुस्तकें उतार मेज पर सजा दी। पुस्तकों के पृष्ठों के बीच अमर का मुस्कुराता चेहरा साकार था। अमर कहता, पढ़ाई पूरी करके तुम्हें गांव की स्त्रियों को सही अर्थों में शिक्षित करना है कल्याणी, तभी तुम मेरी सच्ची जीवन संगनी बन सकोगी। अच्छा जी, क्या अभी हम आपकी सही जीवन संगनी नहीं हैं? मान भरे स्वर में कल्याणी कहती। तुम मेरी जीवन संगनी नहीं, मेरा जीवन हो कल्याणी। अमर की प्यार भरी दृष्टि कल्याणी को सराबोर कर जाती। सारे काम निपटाने के बाद देर रात तक कल्याणी किताबों में सिर झुकाए पाठ दोहराती रहती। पुस्तकें खोलते ही जैसे अमर उसके पास आ बैठता। अब समस्या परीक्षा देने की थी। महिमा जी ने कमलकांत जी से विनम्र निवेदन किया। अमर जी अपनी पत्नी को आत्मनिर्भर बनाना चाहते थे, उसके लिए किताबें खरीदी थी। बेटे की इच्छा पूरी करके आप उनकी आत्मा को शांति पहुंचा सकते हैं पापा जी। हमारे घर की बहू बाहर कॉलेज पढ़ने नहीं जा सकती। रूखे स्वर में कमलकांत ने फैसला दे दिया। कल्याणी कॉलेज नहीं जाएगी, घर में ही पढ़ाई करेगी। मैं उसकी मदद करूंगी। आप बस परीक्षा देने की इजाजत दे दीजिए। मैं सोचकर जवाब दूंगा। दो दिन कल्याणी ने बेचैनी में काटे। ना जाने ससुर का क्या फैसला होगा। अचानक देवयानी ने कमलकांत को चौंका दिया। बाबा, अगर आप माँ को परीक्षा नहीं देने देंगे तो पापा आपसे नाराज हो जाएंगे। आप पापा की बात नहीं मानेंगे बाबा। देवयानी की बात ने जैसे उन्हें निर्णय तक पहुंचा दिया। ठीक है, तुम्हारी माँ परीक्षा दे सकती है, पर तुम्हें भी मेरी एक बात माननी होगी। कौन सी बात बाबा? हमेशा फर्स्ट आती रहोगी, वरना तुम्हारे बाबा नाराज हो जाएंगे। अचानक देवयानी के लिए उनके मन में ममता उमड़ आई। Thank you बाबा, आप बहुत अच्छे हैं। माँ को खुशखबरी सुनाने देवयानी चिड़िया सी उड़ गई। कल्याणी बीए की परीक्षा देने के लिए जी जान से जुट गई। देवयानी ने नवीं कक्षा सर्वोच्च अंकों के साथ उत्तीर्ण की थी। अब मैट्रिक की पढ़ाई के लिए उसे तैयारी करनी थी। बाबा को दिखाना है देवयानी हमेशा फर्स्ट आएगी।
वक्त गुजरता गया। कल्याणी ने बीए की और देवयानी ने मैट्रिक की परीक्षा दे दी। दोनों उत्सुकता से परीक्षा परिणामों की प्रतीक्षा कर रही थी। अंततः परिणाम आ ही गए। देवयानी को पूरे जिले में दूसरी पोजीशन मिली थी। सभी विषयों में डिस्टिंक्शन पाकर उसने महिमा जी तक को विस्मित कर दिया। कल्याणी का परीक्षा परिणाम तो और भी चौंकाने वाला था। उसे बीए में प्रथम श्रेणी मिली थी और समाजशास्त्र में सर्वोच्च अंक थे। महिमा जी ने कल्याणी को बधाई देकर कहा, अब तुम्हें अपनी राह खोजनी है कल्याणी। ग्रेजुएशन के बाद कोई नौकरी मिल सकती है। कल्याणी ने चुपचाप अखबार में नौकरी के विज्ञापन देखने शुरू कर दिए। अमर के शब्दों में उसे अब शक्ति संपन्न नारी बनना था। अचानक एक दिन महिमा जी एक विज्ञापन के साथ आ पहुंची। विज्ञापन में एक स्थानीय कार्यालय में सहायक समाज कल्याण अधिकारी पद के लिए महिला उम्मीदवारों से आवेदन मांगे गए थे। प्रत्याशी के पास बीए में समाज कल्याण एक विषय होना आवश्यक था। महिमा जी की सलाह पर कल्याणी ने आवेदन दे दिया। कल्याणी को साक्षात्कार के लिए बुलाया गया तो वह असमंजस में पड़ गई। पढ़ाई करने तक की तो बात मान ली गई, पर क्या उसे नौकरी करने जाने की इजाजत मिल सकेगी? माँ की दुविधा देवयानी ने दूर कर दी। पापा के सपने सच करने के लिए तुमने जो कदम बढ़ाया है माँ, उसे अब मत रोको। चुनौतियों का सामना करने के लिए साहस जुटाना ही होगा। ग्यारहवीं में पढ़ रही अपनी बेटी को कल्याणी जैसे पहचान नहीं पा रही थी। वो तेजस्विनी क्या कल की नन्ही बालिका देवयानी थी? अंततः कल्याणी ने साक्षात्कार देने जाने का निर्णय ले ही लिया। साक्षात्कार में कल्याणी की सादगी, सच्चाई और प्रतिभा ने इंटरव्यू बोर्ड के लोगों को बहुत प्रभावित किया। कल्याणी का चयन हो गया। कल्याणी को बधाई देकर महिमा जी ने कहा, इस पद पर कार्य करते हुए शोषित स्त्रियों का कल्याण कर सको, यही मेरी कामना है। ठीक कहती हूँ मौसी, पर सबसे पहले तो माँ को अपने को शोषण मुक्त कराना होगा। देखना है माँ की नौकरी की बात लेकर आने वाले भूचाल का माँ कैसे सामना करती है। सहास्य कही देवयानी की बात में सच्चाई थी। कल्याणी की नौकरी की बात को लेकर घर में शोर मच गया। शशिकांत ने सारा दोष कमलकांत पर डाल दिया। ये सब पापा का किया धरा है, बड़ा शौक था बहू पढ़ेगी, दुनिया वाले तो हमें ही भला बुरा कहेंगे। भाई नहीं रहा तो उसकी बीवी को दो वक्त की रोटी भी नहीं खिला सके। हमारे खानदान की बहू बाहर नौकरी करने जाए, ये तो नाक कटाने वाली बात हुई। हम तो किसी को मुंह दिखाने लायक नहीं रह जाएंगे। सास ने बेटे की बात का समर्थन किया। रहने दो दादी, माँ को इस घर में बहू का दर्जा ही कब दिया गया है। सच तो ये है, माँ के साथ जैसा बर्ताव किया जाता रहा है, खानदान की नाक तो उसके लिए नीची होनी चाहिए थी। देवयानी का गोरा चेहरा उत्तेजना से लाल पड़ गया।
एहसान फरामोश लड़की, अगर हमने रोटी ना दी होती तो भूखी मरती। शशिकांत क्रोध से हाँफ उठे। रोटी दी तो कौन सा एहसान किया ताऊ जी? मेरा भी इस घर पर उतना ही हक है जितना रितु और रोहन का है। अच्छा, मुझसे हक की बात करती है, अभी तेरी औकात बताता हूँ। शशिकांत के देवयानी को थप्पड़ मारने को उठे हाथ को देवयानी ने दृढ़ता से पकड़कर रोक लिया। नहीं, अब और अन्याय नहीं सहेंगे। कल्याणी डर गई। उसकी बेटी पूरे खानदान से टक्कर ले रही है। हाथ जोड़कर माफी मांग बैठी। इसे माफ कर दीजिए भाई साहब, ये अभी नादान है, गलती हो गई। नहीं माँ, मैंने कोई गलती नहीं की। और तुम किनके आगे हाथ जोड़ रही हो? याद है पापा कहते थे, अन्याय करने वाला और अन्याय सहने वाला दोनों अपराधी होते हैं। वाह री छोकरी, माँ को चार पैसे की नौकरी क्या मिल गई, बड़ी बड़ी बातें बना रही है। इतने दिनों तक क्यों चुपचाप अन्याय सहती रही? रागनी ताई ने हाथ नचाकर कहा। ठीक कहती हो ताई, ज्वालामुखी का उद्गार तभी होता है जब उसके गर्भ में लावा उबलने लगता है। अब मेरे अंतर में भी आक्रोश उबल रहा है। देवयानी के दृढ़ शब्दों ने सबको चौंका दिया। अमर की मां को लगा जैसे देवयानी में उनका अमर ही बोल रहा था। जब कभी दोनों भाइयों में लड़ाई होती तो अपनी बात की सच्चाई बताते अमर का चेहरा भी तो बिल्कुल ऐसा ही लाल हो जाता था। उस वक्त उनके मन में देवयानी के लिए ममता का ज्वार सा उमड़ आया। ये उनके अमर की वही बेटी थी जिसे उन्होंने ना कभी प्यार से चिपटाया ना बात की। कल्याणी के प्रति आक्रोश की वजह से उनकी बेटी भी दुश्मन ही लगती रही। नहीं नहीं, देवयानी से उनका कोई रिश्ता नहीं, वो कल्याणी की बेटी है। अपनी ममता को झटक वो वहां से चली गई। शशिकांत ने अपना फैसला सुना दिया। अगर कल्याणी को नौकरी करनी है तो खुशी से करे, पर उस स्थिति में कल्याणी और देवयानी को उस घर में रहने की अनुमति नहीं दी जा सकती। सौभाग्यवश कल्याणी को कार्यालय की ओर से दो कमरों वाला घर दिया गया था। देवयानी के उत्साह ने घर छोड़ने के डर को दूर कर दिया। कल्याणी का घर शहर के कोलाहल से दूर था। चारों ओर शाल और महुआ के पेड़ों की हरियाली थी। नया घर पाकर देवयानी को जैसे नई जिंदगी मिल गई। छोटे से बंद कमरे की जगह खुला घर और हरा भरा परिवेश उसे गांव के घर की याद दिला जाता। घर के पीछे वाला महुआ रात भर रोता और सुबह होते ही पास के गांव की लड़कियां महुआ बटोरने आ जाती। महुए की मीठी खुशबू वातावरण को मिठास से भर देती। उन्हीं लड़कियों में से एक लड़की पारो थी। अचानक एक सुबह कल्याणी के सामने आ खड़ी हुई। घर में काम कराने का है दीदी। कैसा काम करेगी? नाम क्या है तेरा? कल्याणी ने हंसकर पूछा।
पारो, जो काम दोगी करेंगे। पगार क्या लेगी पारो? पगार का क्या है दीदी, जो भी पैसा होगा बापू छीन कर दारू पी जाएगा। पारो हंसती। क्यों, मेहनत तुम करो और पैसा बापू छीन ले। अपनी मेहनत की कमाई पर तुम्हारा हक है पारो। देवयानी उत्तेजित हो उठी। छोटी बीबी, ये तो गांव के घर घर की कहानी है। औरत कमाई करती है और उसका मर्द दारू पीकर मस्ती करता है। पारो उदास हो आई। तुम्हारा मर्द भी ऐसा ही करेगा पारो? देवयानी ने ताज्जुब से पूछा। नहीं नहीं, चंदन ऐसा नहीं है। वो स्कूल में पढ़ता था, अब ठेकेदार के साथ काम करता है। पारो के चेहरे पर लचीली मुस्कान आ गई। चंदन तेरा आदमी है पारो? कल्याणी ने पूछा। अभी हमारी शादी नहीं हुई है, पर चंदन कहता है वो बस हमसे ही शादी करेगा। पारो हंस रही थी। ठीक है, तो घर के कामकाज में हमारी मदद करेगी, पर अपनी पगार अपने पास ही रखेगी, देवयानी ने चेतावनी दी। दूसरे दिन से पारो काम पर आने लगी। घर में झाड़ू बहारू, बर्तन बासन साफ करके भी उसके पास काफी वक्त गांव की कहानियां सुनाने के लिए बच जाता। पारो की बातों से गांव की स्त्रियों की दुखद स्थिति स्पष्ट हो जाती। कल्याणी को लगता काश वो उनके लिए कुछ कर पाती। बारहवीं कक्षा में देवयानी के साथ एक नई लड़की सुष्मिता ने प्रवेश लिया। सुष्मिता की सादगी और गांधीर्य ने देवयानी को आकृष्ट किया। जल्दी ही दोनों अच्छी सहेलियां बन गई। दोनों के जीवन में भी बहुत समानता थी। दोनों के पिताओं का जीवन गांव में बीता था। सुष्मिता के पिता गांव में डॉक्टर थे। दोनों के पिता अपनी बेटियों को डॉक्टर बनाना चाहते थे। अब घर आकर देवयानी अक्सर सुष्मिता की ही बातें करती। सुष्मिता जब पांच वर्ष की थी, उसकी मां की मृत्यु हो गई। कल्याणी के साथ उसे मां की कमी पूरी होती लगती। वक्त पंख लगाकर उड़ जाता है, कहावत सच लगती है। देवयानी ने बारहवीं की परीक्षा देकर मेडिकल एंट्रेंस परीक्षा दे दी। ना जाने क्यों सुष्मिता ने डॉक्टर बनने का ख्याल अचानक छोड़ दिया। देवयानी के लाख पूछने पर उसका एक ही जवाब था, मैं टीचर बनना चाहती हूँ देवयानी। टीचर बनकर गांव की लड़कियों को सही दिशा दूंगी। डॉक्टर बनकर भी तो तू वही काम कर सकती है सुबी। नहीं देवयानी, मेरे अपने कारण है, मैं अपना निर्णय नहीं बदल सकती। दृढ़ता से ओंठ बीच सुष्मिता ने कुछ और कहने का मौका ही नहीं दिया। बारहवीं की परीक्षा में भी देवयानी को सभी विषयों में डिस्टिंक्शन के साथ सरकार की योग्यता छात्रवृत्ति भी मिल गई। मेडिकल एंट्रेंस परीक्षा का परिणाम और भी ज्यादा उत्साहजनक था। मां की सुविधा को ध्यान में रखकर देवयानी ने उसी शहर के मेडिकल कॉलेज में प्रवेश ले लिया।
हल्के गुलाबी रंग के सलवार सूट में कॉलेज पहुंची देवयानी की सादगी में अनोखा सौंदर्य था। चेहरे पर चमकता आत्मविश्वास और बुद्धि का तेज उसे अपूर्वा बना जाता था। सीनियर बैच रैगिंग कर रहा था। देवयानी को भी रोक लिया गया। अपना नाम बताइए मोहतरमा। देवयानी। वाह भाई, क्या दकियानूसी नाम छांट कर रखा है। आपका नाम तो कामायनी होना चाहिए था। साक्षात काम की प्रतिमा है। सीनियर छात्र रोहित ने रिमार्क कसा। जिन्हें भारतीय संस्कृति से प्यार है उन्हें देवयानी नाम का अर्थ ठीक समझ में आ सकता है। ये नाम मेरे पापा ने दिया है और किसी भी कीमत पर इस नाम का उपहास मुझे पसंद नहीं। गंभीरता से देवयानी ने कहा। अरे अरे, गलती हो गई। आपके पापा हमें कड़ी सजा तो नहीं देंगे? व्यंग से मोहिनीश ने दयनीय मुंह बनाया। पापा किसी को सजा कैसे दे सकते हैं? वो तो बहुत पहले ही इस दुनिया से जा चुके हैं। वैसे भी मेरे पिता सजा में नहीं, क्षमा में विश्वास रखते थे। देवयानी का चेहरा उदास हो आया। सॉरी, आपका दिल दुखाने का हमारा कतई इरादा नहीं था देवयानी। रोहित ने सच्चे दिल से क्षमा मांगी। आपकी गंभीरता देखकर लगता है आप हम जैसों सी मस्त मौला नहीं, पढ़ाकू टाइप लड़की दिखती हैं। क्यों, ठीक समझाना? बाय the way, twelfth में कितने परसेंट मार्क्स मिले थे? मोहिनीश ने माहौल हल्का करना चाहा। 96% अंक मिले थे, शांति से देवयानी ने जवाब दिया। ओह माय गॉड, यानी कि आपने ही टॉप किया होगा। रोहित विस्मित था। जी नहीं, मेरी तीसरी पोजीशन थी। यार, आजकल नंबर मुफ्त में लुटाए जाते हैं, खासकर लड़कियों पर एग्जामिनर्स ज्यादा मेहरबान होते हैं। तेरा क्या ख्याल है रोहित? माफ कीजिए, कॉपी पर नाम नहीं रोल नंबर लिखे जाते हैं। देवयानी मुस्कुरा रही थी। चलिए आप हंसी तो। वैसे देवयानी जी, पाश्चात्य संगीत के बारे में आपके क्या विचार हैं? अगर एक पॉप सॉन्ग गा दें तो आपकी रैगिंग खत्म, रोहित ने वादा किया। सधे मीठे गले से देवयानी ने एक पाश्चात्य गीत गाकर सबको मुग्ध कर लिया। गीत समाप्त होने के बाद कुछ पलों को सन्नाटा रहा, फिर समवेत तालियों ने देवयानी का अभिनंदन सा किया। Three cheers for miss Devyani, hip hip hurray. आपसे मिलकर बहुत खुशी हुई। उम्मीद है हम अच्छे मित्र बन सकेंगे। रोहित के बड़े हाथ के उत्तर में देवयानी ने हाथ जोड़ दिए। घर लौटी देवयानी ने मां को अपनी रैगिंग की कहानी सुनाई। कल्याणी देवयानी के उत्साहित प्रसन्न मुख को देखकर खुश हो गई। आज तेरे चेहरे पर तेरी सफलता की कहानी पढ़ रही हूँ देवयानी। तेरे पापा का सपना जरूर सच होगा। तू एक नामी डॉक्टर बनेगी। नामी नहीं, एक अच्छी डॉक्टर बनना चाहूंगी। पापा का गांव मेरा कर्म क्षेत्र होगा माँ।
तेरे पापा की इच्छा थी मैं गांव की औरतों को सही दिशा दूं। एक योजना मेरे दिमाग में आई है। वाह माँ, आप तो जल्दी से अपनी योजना बता डालो। देवयानी खुश थी। देख, हमारे ऑफिस में ग्रामीण स्त्रियों के विकास के लिए फंड आया है। मैं सोच रही हूँ पारो के गांव की औरतों के विकास के लिए ऐसी योजना तैयार करूं जिसके द्वारा उन्हें आत्मनिर्भर बनाया जा सके। ये तो बड़ी अच्छी बात होगी माँ, मुझे पूरा विश्वास है तुम्हारी योजना सफल होगी। कल्याणी ने महिमा जी के साथ भी अपनी योजना की चर्चा की। महिमा जी ने कल्याणी की योजना में समर्थन देने का विश्वास दिलाया। योजना बनाने के पहले औरतों की स्थिति और उनकी ज़रूरतें जानना ज़रूरी था। कल्याणी और महिमा जी ने गांव जाकर सर्वे करने का निश्चय किया। पारो ने गांव की औरतों को इकट्ठा कर रखा था। कल्याणी ने औरतों से बात करनी शुरू की। उनसे कहा, उन सबके पास कोई ना कोई हुनर है। अपने इसी हुनर के जरिए वे पैसे कमा सकती हैं, अपने बच्चों को अच्छा खिला पिला सकती हैं, उन्हें पढ़ा सकती हैं। शरबती ने उठकर कहा, ये बातें सुनने में अच्छी लगती हैं, पर गांव की अनपढ़ औरतों के हुनर की कौन कदर करेगा दीदी? ऐसी बात नहीं है शरबती, आजकल गांव की बनी चीजों की तो बाहर के देशों तक में मांग है। महिमा जी ने समझाया। हमें घर के काम निपटाने होते हैं, चूल्हा जलाने को सूखी लकड़ी पत्ते बटोरने होते हैं, काम काज सीखने का बखत कहाँ से मिलेगा? शीलो ने समस्या बताई। देखो शीलो, जहां चाहा वहां रहा, अगर ठीक से सोचकर काम किया जाए तो हर काम के लिए वक्त निकाला जा सकता है। कल्याणी ने कहा। आपकी बात और है दीदी, हम देहात की औरतों की बात अलग है। कजरी ने गहरी सांस ली। नहीं कजरी, हम में और तुम में बस एक फर्क है। हमने शिक्षा पाई है, हम सही गलत समझ सकते हैं। अगर तुम भी पढ़ाई करो तो तुम भी अपना भला बुरा समझ सकती हो। कल्याणी ने कहा। अरे अब क्या हमारी पढ़ने की उम्र है, यह तो वही बात हुई, बूढ़ी घोड़ी लाल लगाम। जमीला चाची ने कहा। अरे वाह जमीला चाची, तुम तो कहावत बोल रही हो। वैसे सच बात यह है, पढ़ने की कोई उम्र नहीं होती। हमारी अम्मा ने तुम्हारी उम्र में पढ़ाई पूरी करके नौकरी की और हम तीन बहनों को पढ़ाया। महिमा जी ने अपनी कहानी दोहराई। सच, क्या हम पढ़ सकते हैं? जमीला के चेहरे पर विस्मय था। जरूर पढ़ सकती हो चाची, पर गले में लाल लगाम डालनी होगी। पारो ने जमीला को चिढ़ाया। ठहर तो लड़की, आज चंदन से कहेंगे तेरे गले में लाल चुनर डाल जल्दी से ले जा, बहुत पर निकल आए हैं छोकरी के। अरे चाची, ये बात जल्दी कह दो, हमारा तो भला ही होगा। पारो खुलकर हंसती।
देख रही है दीदी, पारो कैसी बेशर्म हो गई है, अपनी शादी की बात खुद कर रही है। शीलो भी हंस रही थी। अरे ये सब चंदन की सोहबत का असर है। वो पढ़ा लिखा नए जमाने का लड़का जो ठहरा, वो तो पारो को भी पढ़ाता है, शरबती ने जानकारी दी। औरतों में हास परिहास चल रहा था कि सामने से कमीज पैंट पहने एक युवक आ पहुंचा। उसे देखते ही पारो का चेहरा खिल उठा। जमीला ने उसे आड़े हाथों ले लिया। क्यों रे चंदन, काम काज छोड़कर होने वाली बहुरिया के पीछे दौड़ा आया है? सुन ले, पारो की लगाम कसकर बांधे रखना, वरना ये घोड़ी ना जाने कौन रह जाए। अरे चाची, तुम्हारे रहते भला पारो गलत राह जा सकती है? पारो ने बताया था औरतों से बात करने दो दीदी आ रही हैं, सो उनसे मिलने चला आया। मुस्कुराते चंदन ने कहा, हाँ चंदन, हम गांव की औरतों की तरक्की के लिए पढ़ाई के साथ कुछ काम शुरू कराना चाहते हैं। इन कामों के लिए उन्हें ट्रेनिंग दी जाएगी। वाह, ये तो बड़ी अच्छी बात है। सबसे पहले तो पारो को अपनी शिष्या बना लीजिए, इसे पढ़ा लिखा कर कुछ अकल दे दीजिए। पारो की ओर कनखियों से देख चंदन मुस्कुरा दिया। अच्छा जी, क्या हम बेअकल हैं? जाओ, हम तुमसे बात नहीं करेंगे, पारो ने मान दिखाया। नहीं पारो, तुम तो बुद्धिमान लड़की हो, तुम्हारी मदद से ही तो गांव में काम शुरू कर पाएंगे, कल्याणी ने पारो को प्यार से देखकर कहा। दीदी, आप हम लोगों को कौन कौन से काम कराएंगी? अब तक चुप बैठी युवती बंतो ने पूछा। देखो, तुम में से बहुत सी औरतें घर में सूत काटती हैं, चटाई मुढ़े बनाती हैं, सिलाई कढ़ाई करती हैं। अगर इन कामों को और ज़्यादा सुंदर ढंग से किया जाए तो शहरों के बाजार में बेचने से काफ़ी पैसा मिल सकता है, कल्याणी ने बताया। इतना ही नहीं, अचार, चटनी, पापड़, बड़ी मुंगोरी जैसी चीज़ों की भी शहर में खूब मांग रहती है। घर जैसी चीज़ें सभी पसंद करते हैं, महिमा जी ने प्यार से समझाया। तुम जो सूत बुनती हो उससे हथकरघे पर कपड़ा बुनना सीख सकती हो, चंदन ने भी जानकारी दी। दीदी, आप हमें जो सपने दिखा रही हैं वो सच कैसे होंगे? हमारे मर्दों को तो बस दारू चाहिए, हम कमाएंगे वो उड़ाएंगे, शीलो ने दुख से कहा। हाँ दीदी, अगर हम पढ़ना चाहें तो भी नाराज होते हैं। मर्दों को लगता है अगर हम पढ़ गए तो उनकी बात नहीं सुनेंगे, नादिरा ने कहा। ठीक है, हम गांव के मर्दों से बात करेंगे। एक बात कहना चाहूंगी, सही बात सुनना ठीक बात है, पर डर के कारण गलत बात के लिए दबना ठीक बात नहीं है, कल्याणी ने दृढ़ता से कहा। देखो, औरतों में बहुत ताकत होती है, अपनी ताकत पहचानना जरूरी है। जानती हो, आंध्र प्रदेश में गांव की औरतों ने एकजुट होकर अपने मर्दों की शराबबंदी करा दी। महिमा जी ने जोश से कहा। क्या औरतों ने मर्दों की शराबबंदी करा दी? कैसे दीदी? कजरी के चेहरे पर ढेर सारा आश्चर्य था।
हाँ कजरी, औरतों ने मिलकर शराबबंदी के लिए जुलूस निकाले, नारे लगाए, शराब की बुराइयों पर गीत गाए। वहां की सरकार को भी उनकी मदद करनी पड़ी, महिमा जी ने बताया। हाँ, औरतों ने शराब की भट्टियों पर धरने दिए, शराब पीकर आए मर्दों के लिए घर के दरवाजे नहीं खोले। आखिर मर्दों को हार माननी पड़ी। कल्याणी ने तस्वीर सी खींच दी। हाय दैया, क्या हम भी ऐसा कर सकते हैं? शीलो ने पूछा। क्यों नहीं, पर तुम सबको एकजुट होना पड़ेगा। अरे ये क्या एकजुट होंगी दीदी, जरा जरा सी बात पर तो लड़ती हैं। चंदन ने सच्चाई बयान कर दी। ए चंदन, अगर हम लड़ते झगड़ते हैं तो क्या वक्त जरूरत में एक दूसरे के लिए दिन रात भी तो एक करते हैं? बढ़ाया बातें बनाने वाला। जमीला चाची ने गुस्सा दिखाया। ये हुई ना बात, अब दीदी जैसा कहें उसके लिए एकजुट होकर दिखाओ चाची। चंदन हंस रहा था। हाँ हाँ, हम दिखा देंगे। औरतें हैं तो क्या हम सब मिलकर गांव के मर्दों को सही राह दिखा देंगे? शीलो ने जोश से कहा। अरे शीलो मौसी, कहीं मुझे ही तो सही राह नहीं दिखा दोगी? चंदन ने परिहास किया। घबरा मत, तुझे सही राह दिखाने के लिए हमारी पारो ही काफी है। बंतो हंसी। बाप रे, किसका नाम ले लिया, अब तो यहां से भाग जाने में ही भलाई है। प्रणाम दीदी, भगवान आपकी मदद करे। चंदन के जाते ही औरतें हंस पड़ी। पारो का चेहरा लाल से लाल हो उठा। कल्याणी और महिमा जी आज की बातचीत से संतुष्ट वापस आईं। फ्रेशर्स की रैगिंग के बाद कॉलेज के सीनियर्स फ्रेशर्स को पार्टी देते थे। एक लाल गुलाब के साथ रोहित ने देवयानी को अलग से इनवाइट किया। कल शाम आप मेरी मेहमान रहेंगी, ये रहा आपका निमंत्रण। कार्ड और गुलाब रोहित ने थमाया। निमंत्रण के साथ गुलाब का फूल देने की क्या आपके कॉलेज की परंपरा है? मुस्कुराती देवयानी ने जानना चाहा। नहीं, ये गुलाब हमारी मित्रता का प्रतीक है। आपको गुलाब पसंद है? गुलाब तो फूलों का राजा ही है। हाँ, वैसे मुझे ये बहुत प्रिय है। Thanks. गुलाब पर प्यार भरी नजर डालती देवयानी ने कहा। इसका मतलब मैं भी आपका प्रिय हुआ। रोहित के चेहरे पर शरारत आ गई। जी नहीं, आप गुलाब के कांटे हो सकते हैं, क्योंकि गुलाब के साथ कांटे होते ही हैं। देवयानी ने भी परिहास का सीधा जवाब दे डाला। चलिए, कांटा ही सही, कोई तो रिश्ता हमारे बीच बन ही गया। कल शाम आपका इंतजार करूंगा, आएंगी ना? अगर माँ से इजाजत मिली तो जरूर आऊंगी। देर रात तक बाहर रहना माँ को पसंद नहीं है, गंभीरता से देवयानी ने कहा। मैं उनकी बात समझ सकता हूँ। यकीन कीजिए, आपको रात में अकेले वापस जाने की गुस्ताखी मैं भी नहीं कर सकता। प्रोग्राम में सभी लड़कियों को वापस पहुंचाने का इंतजाम रहेगा। आपको सही सलामत घर पहुंचाने की जिम्मेदारी मेरी रही। Thanks, मैं आने की कोशिश करूंगी। कोशिश नहीं, वादा करना होगा, वरना प्रोग्राम छोड़ आपको लेने घर पहुंच जाऊंगा। मुझ पर रहम कीजिएगा मोहतरमा।
मुझ पर यह खास मेहरबानी क्यों रोहित जी? क्या आप सबको ऐसे ही निमंत्रित कर रहे हैं? ओह नो, सच बात यह है कि आप दूसरों से बिल्कुल अलग हैं। आपकी असाधारणता से मैं प्रभावित हूँ। And that's all, bye. Devyani के जवाब का इंतजार किए बिना रोहित चला गया। देवयानी गुलाब के फूल को देखती सोच में पड़ गई। रोहित ने उसमें ऐसा क्या देखा जो दूसरी लड़कियों में नहीं था। घर पहुंची देवयानी को कल्याणी ने अपनी गांव यात्रा की कहानी उत्साह से सुनाई। माँ के चेहरे की खुशी देखकर देवयानी का मन माँ के प्रति सम्मान और करुणा से भर आया। अगर पापा होते तो माँ को उनका साथ और साहस मिलता। माँ की सफलता पापा को कितना खुश करती। देवयानी ने हाथ में पकड़ा गुलाब माँ को देते हुए कहा, श्रीमती कल्याणी जी की पहली सफलता के लिए ये गुलाब भेंट करती हूँ। अरे वाह, ये तो बड़ा प्यारा गुलाब है, कहाँ से लाई? मेरे सीनियर्स कल हम फ्रेशर्स को पार्टी दे रहे हैं। निमंत्रण के साथ मित्रता का प्रतीक ये गुलाब दिया गया है। ना जाने क्यों देवयानी रोहित का नाम नहीं ले सकी। वाह, ये तो बड़ी अच्छी परंपरा है। पहले रैगिंग में परेशान करो, फिर पार्टी और फूल देकर दोस्ती करो। कल्याणी खुले दिल से हंसती। हाँ माँ, कहते हैं रैगिंग से परिचय गहरा होता है। वैसे सीनियर्स रैगिंग में भले ही कितना भी परेशान करें, बाद में जूनियर्स की बहुत मदद करते हैं। ठीक कहती है, तू खाना खाकर सो जा, मैं काम करूंगी। अब रात में कौन सा काम करना है माँ? अरे आज गांव में जो सर्वे किया है उसके आधार पर प्रोजेक्ट रिपोर्ट तैयार करूंगी, तभी तो फंड मिल सकेगा। बस यही चाहती हूँ, मेरी प्रोजेक्ट स्वीकार कर ली जाए। कल्याणी की बातों में उत्साह और खुशी दोनों थी। तुम्हारी योजना जरूर स्वीकार की जाएगी माँ। जो काम सच्चाई और ईमानदारी के साथ किया जाता है उसमें जरूर सफलता मिलती है। भगवान तेरी बात सच करे। देर रात तक कल्याणी अपनी योजना तैयार करती रही। पेन रखने के बाद उसके चेहरे पर संतोष की झलक थी। देवयानी को चादर ओढ़ा जब वो पलंग पर लेटी तो पुरानी यादें साकार होने लगी। बारहवीं की परीक्षा की तैयारी कर रही कल्याणी कभी-कभी मेज पर सिर टिका सो जाती थी। सोती कल्याणी को प्यार से उठा अमर चारपाई पर ले जाता था। दूसरे दिन सुबह परिहास में कहता, तुम्हें अपना वजन घटाना चाहिए कल्याणी, वरना ये बंदा तुम्हें उठाते बेमौत मर जाएगा। अच्छा, तुम्हें हम भारी लगते हैं, याद रखो बाबूजी के अंतिम समय में तुमने हमारा भार उठाने का वादा किया था।
अचानक कल्याणी की आंखें भीग आईं। मास्टर पिता के लिए कल्याणी ही सब कुछ थी। लू लग जाने से व्याकुल पिता को कल्याणी की ही चिंता थी। उस वक्त उनकी व्याकुलता देख अमर ने वचन दिया था, वो कल्याणी से विवाह करेगा। बस इतनी बात सुनने के लिए ही वो जीवित थे। मास्टर जी को चिंता मुक्त कर अमर ने अपना वचन निभाया था। घर परिवार से निष्कासन का दुख उसे अंदर जरूर सालता होगा, पर उसके मुंह से कभी एक शब्द भी नहीं निकला। देवयानी के जन्म के समय उसने मां के पास बेटी के जन्म की सूचना भेजी थी। कोई जवाब ना पा उसके चेहरे पर अवसाद की छाया बस कुछ देर के लिए झलकी भर थी। देवयानी को गोद में उठा प्यार से कहा था, हमारी बेटी डॉक्टर बनेगी। हमारे बुढ़ापे में हमारी देवयानी ही हमारी देखरेख करेगी कल्याणी। आज देवयानी डॉक्टरी की पढ़ाई कर रही है, पर अमर कहाँ है? काश अमर उनके साथ होता। करवट बदलती देवयानी का हाथ माँ के नम चेहरे पर चला गया। ये क्या माँ, तुम रो रही हो? पापा की याद आ रही है। नन्ही बच्ची सी माँ को प्यार से दुलारती देवयानी कुछ देर को कल्याणी की माँ ही बन गई। सुबह कल्याणी के उत्फुल्ल चेहरे को देख देवयानी खुश हो गई। क्लांति का कहीं चिन्ह भी नहीं था। That's like my brave mother. आज कितने दिनों बाद तुम खुश हो माँ। वो तो ठीक है देवयानी, पर कभी सोचती हूँ क्या उनके परिवार वालों से अलग रहने की वजह से तेरे पापा की आत्मा को दुख तो नहीं होता होगा? मम्मी, तुम किस दुनिया की बात सोचती हो? मृत्यु के बाद के जीवन के बारे में कौन जानता है? आज जो है बस वही सच है, उसी में जीना चाहिए। वाह, मेरी देवयानी तो फिलॉसफी झाड़ने लगी है। अरे याद आया माँ, आज की पार्टी में जाऊं तो अकेली कैसे लौटेगी देवयानी? लड़कियों को पहुंचाने का इंतजाम है माँ, तुम परेशान मत होना। ठीक है, कौन सा सूट पहनकर जाएगी? चाहे तो मेरी आसमानी तारों वाली साड़ी पहन जा। ओह माँ, मैं कॉलेज की पार्टी में जा रही हूँ, किसी की शादी में थोड़ी जा रही हूँ। कोई सा भी सूट पहन लूंगी। देवयानी मुस्कुरा उठी। हो सकता है मुझे लौटने में देर हो जाए, तो घर बंद करके चाबी लेते जाना। ओके माँ, मैं जानती हूँ मेरी माँ कामकाजी महिला है, अब उसके पास अपनी बेटी के लिए वक्त नहीं है। देवयानी ने चढ़ाया। तू ऐसा सोचती है देवयानी? अगर ऐसी बात है तो मैं गांव की प्रोजेक्ट जमा नहीं करूंगी। अरे अरे अरे, तुम तो सच मान गई। सच्चाई तो ये है, तुम्हें काम करते देख मुझे बहुत खुशी होती है माँ। क्या महिमा मौसी भी तुम्हारे साथ गांव जाएंगी? हाँ, महिमा से मुझे जो प्यार मिला है वो शायद अपनी सगी बहन से भी नहीं मिल पाता। सच, मौसी बहुत अच्छी हैं, उन्होंने हमारी जिंदगी बदल दी, वरना।
देवयानी का वाक्य पूरा भी नहीं हुआ था कि महिमा आ गई। किसने किसकी जिंदगी बदल दी देवयानी? महिमा ने साहस से पूछा। तुम्हारे ही बारे में बात कर रहे थे। अगर तुम हमारी जिंदगी में ना आती तो हम उसी काल कोठरी में रह जाते, कल्याणी ने कहा। अच्छा, अब महिमा पुराण रहने दो। तुम्हारी प्रोजेक्ट रिपोर्ट तैयार है कल्याणी? हाँ, रात भर लिखती रही। एक बार तुम भी देख लो, कोई कमी ना रह गई हो। दोनों को बातें करती छोड़ देवयानी कॉलेज के लिए तैयार होने चली गई। ऑफिस में प्रोजेक्ट रिपोर्ट जमा करने के बाद सुनीता और कुसुम के साथ महिमा और कल्याणी गांव पहुंची। सुनीता और कुसुम भी समाज कल्याण विभाग में सहायक पद पर काम करती थी। कल्याणी की बातें उन्हें अच्छी लगती, इसीलिए उन दोनों ने कल्याणी की योजना में साथ देने का निर्णय लिया था। आज गांव की औरतें नदारद दिखी। पारो और बंतों ने आकर बताया, गांव के मर्दों ने अपनी औरतों को कल्याणी दीदी की बातें न सुनने की सख्त हिदायत दे रखी है। जो औरत उनकी बातों में आएगी उसे घर में जगह नहीं मिलेगी। अरे वाह, ये तो सरासर दादागिरी है। हमें कुछ करना होगा कल्याणी। महिमा तैश में आ गई। हूं, चलो हम ग्राम प्रधान जी से बात करेंगे। उनसे बात करने का कोई फायदा नहीं होगा, वे भी तो मर्द हैं दीदी, पारो ने शंका जताई। मर्द होने के साथ वो गांव के प्रधान भी तो हैं। मुखिया परिवार की देखरेख करता है। गांव की औरतें उनके परिवार की बहु बेटियां हैं, उनकी भलाई देखना भी तो उनका काम है, गंभीर कल्याणी ने कहा। ये बात तो ठीक कही दीदी। ठहरिए, हम चंदन और उसके कुछ नौजवान साथियों को बुला लाते हैं, वो लोग भी आपका साथ देंगे। पारो चंदन को बुलाने दौड़ गई। चंदन के साथ पांच सात जोश से भरे नौजवान ग्राम प्रधान के पास पहुंचे। पहले तो ग्राम प्रधान उनसे बात करने को ही तैयार नहीं थे, पर जब कल्याणी ने अपनी योजना विस्तार से समझाई तो बात उनकी समझ में आ गई। उन्होंने बताया, अगर उनके गांव की औरतें साक्षर और आत्मनिर्भर बन जाएंगी तो उसका श्रेय गांव के प्रधान को दिया जाएगा। हो सकता है उनका गांव सर्वश्रेष्ठ गांव के रूप में पुरस्कृत किया जाए। सबसे बड़ी बात, औरतों की आय से परिवारों का जीवन स्तर ऊपर उठ सकेगा। जो भी खर्चा होगा उसे कल्याणी के ऑफिस की सरकारी योजनाओं से दिया जाएगा। ग्राम प्रधान ने गांव के पुरुषों को समझाने का दायित्व ले कल्याणी के साथियों को विदा किया। देवयानी कॉलेज से जल्दी लौट आई। शाम के फंक्शन की वजह से क्लासेस एक बजे खत्म कर दी गई। अपने गिने चुने कपड़ों में से शाम के लिए कपड़े चुनने में देवयानी को ज्यादा देर नहीं लगी। माँ ने अपनी प्याजी साड़ी का सलवार सूट देवयानी के लिए सिलवा दिया था। साड़ी के जरीदार किनारे ने सूट की शोभा बढ़ा दी। एक मेले से प्याजी मोती की माला और बूंदे देवयानी ने शौक से खरीद लिए थे। सूट के साथ गले और कानों में मोती पहन जब देवयानी ने आईने में अपने को निहारा तो चेहरे पर मुस्कान बिखर गई।
नियत समय पर पहुंची देवयानी के लिए रोहित प्रतीक्षा में खड़ा था। देवयानी को देखते ही उसके ओंठ गोल हो गए। वाओ, you look charming. मुझे डर था कहीं आप ना आए। दोस्ती तो निभानी ही पड़ती है। आपने इतना प्यारा गुलाब जो दिया था। देवयानी हल्के से मुस्कुरा दी। Thanks God, यानी मेरी दोस्ती कबूल हो गई। आइए हॉल में चलें। रंगीन झिलमिलाती झालरों के साथ रजनीगंधा की लड़ियों से हॉल सजाया गया था। हल्का संगीत माहौल रंगीन बना रहा था। लड़कियां और लड़के मिलजुल कर बातें कर रहे थे। रोहित के साथ देवयानी को आते देख एक सीनियर ने रिमार्क कसा, लो दोस्तों, प्रिंस चार्मिंग अपनी सिंड्रेला के साथ आ रहे हैं। सबकी हंसी पर देवयानी अपने में सिमट आई। देवयानी के उस संकोच पर रोहित हंस पड़ा। कम ऑन देवयानी, ऐसी बातों की तो आदत डालनी होगी। वैसे तुम्हारे मुकाबले सिंड्रेला की क्या औकात है? हाँ, तुम्हें परियों की राजकुमारी कहा जाना चाहिए, मंद स्मित के साथ रोहित ने कहा। छी, अब आप भी बनाने लगे। शर्म से देवयानी के गोरे गाल लाल हो गए। अरे, आपको तो भगवान ने गढ़कर भेजा है, इंसान की क्या मजाल जो आपको बना सके। कुछ देर पहले आपने मुझे तुम कहा था, प्लीज हमें तुम कहकर ही बात करें, आपसे छोटी हूं। मंजूर, पर तुम्हें भी एक शर्त माननी होगी। कौन सी शर्त? बड़े मासूमियत से देवयानी ने पूछा। तुम भी मुझे रोहित जी नहीं, सिर्फ रोहित कहोगी। और हाँ, मैं भी तुम्हारे लिए आप नहीं, बस तुम हूं। दोस्ती में ये जी और आप जैसे शब्द बड़े फॉर्मल से लगते हैं देवयानी। लेकिन आप तो हमसे उम्र और क्लास दोनों में बड़े हैं। अमेरिका में तो माँ बाप टीचर को भी नाम से पुकारा जाता है। ये अमेरिका तो नहीं। देखो, या तो मेरी शर्त मंजूर करो या दोस्ती तोड़ दो। रोहित की उत्सुक दृष्टि देवयानी पर गड़ गई। ये तो ठीक शर्त नहीं है रोहित जी। अगर मैं गलत हूं तो इतना जान लो, इस कॉलेज में फॉर्मेलिटी नहीं, अपनापन मिलेगा। तुम अपनी माँ को अगर आप कहकर संबोधित करती हो तो उनसे निकटता महसूस नहीं करती। रोहित ने अपना फैसला सुना दिया। निरुत्तर देवयानी का हाथ पकड़ रोहित ने कहा, तुम्हारी चुप्पी तुम्हारी स्वीकृति है। हमारी दोस्ती हमेशा बनी रहे। चलो, अब प्रोग्राम शुरू होने जा रहा है। लड़कों ने लड़कियों को कुछ चिटें बांटी। उन पर नंबर लिखे थे। जिस नंबर को पुकारा जाएगा उस लड़की को स्टेज पर जाकर उससे जो फरमाइश की जाए उसे पूरा करना होगा। देवयानी के हाथ में नंबर पांच की चिट थी। अचानक नंबर पांच की पुकार पर देवयानी को स्टेज पर जाना पड़ा। लड़कों ने आवाज लगाई, एक प्यार से सराबोर गजल गाइए मोहतरमा।
देवयानी की हिचक पर रोहित आगे बढ़ाया, दोस्ती के नाम पर एक गजल सुना दो देवयानी। देवयानी ने जैसे ही माइक थामा, हॉल तालियों से गूंज उठा। देवयानी ने अपनी फेवरेट गजल शुरू की। दिल चीज क्या है आप मेरी जान लीजिए, बस एक बार मेरा कहा मान लीजिए। सुरीले गले से निकली गजल में मानो उमराव जान साकार थी। गजल समाप्त होने पर कुछ पलों के लिए आत्मविस्मृत सन्नाटा छाया रहा। अचानक जोरदार तालियों की गड़गड़ाहट ने जैसे सबकी तंद्रा भंग कर दी। एक और वंस मोर के शोर के बीच देवयानी मंच से नीचे उतर आई। सब देवयानी की ओर मुक्त दृष्टि से ताक रहे थे। रोहित ने देवयानी को बधाई देते कहा, तुम में और कितने गुण छिपे हैं देवयानी। जितना ही तुम्हें जान रहा हूं उतना ही विस्मित हो रहा हूं। उसी वक्त देवयानी को सर्वसम्मति से कॉलेज की लता मंगेशकर का खिताब मिल गया। कुछ ही देर में नृत्य के लिए संगीत शुरू हो गया। लड़कों ने लड़कियों को आमंत्रित कर डांस शुरू कर दिया। देवयानी हॉल के कोने में बैठे नृत्य करते जोड़ों को कौतुक से देख रही थी। एक एक करके कई साथियों ने देवयानी को नृत्य के लिए आमंत्रित किया, पर देवयानी प्रस्ताव शालीनता से अस्वीकार करती गई। क्षमा करें, मुझे नृत्य नहीं आता। आइए ना, हम सिखा देंगे, बशर्ते आप हमें संगीत सिखा दें, मुस्कुराते मोहिनीश ने कहा। अरे, पाश्चात्य नृत्य में होता ही क्या है, बस इधर उधर पांव रखते रहिए, अनुराग ने समझाया। मुझे दूसरों को नृत्य करते देखना अच्छा लगता है, प्लीज हमें एंजॉय करने दें। ओके, एज you wish. अचानक पीछे से आए रोहित ने देवयानी को कंधे से पकड़ जबरन खड़ा कर लिया। रोहित के साथ करीब करीब घिसटती सी देवयानी डांस फ्लोर पर पहुंच गई। हमें छोड़ दो रोहित, प्लीज, हमें डांस नहीं आता। देवयानी रुआंसी सी थी। ए बेबी, जिंदगी का एक एक पल एंजॉय करना सीखो, ना जाने कब हमें ये खूबसूरत दुनिया छोड़कर जाना पड़े। Now let's start like this. Rohit की बातों में ना जाने क्या जादू सा था। देवयानी के पांव उसके साथ उठते गए। साथियों ने ताली बजाकर आवाजें कसी। Here here, Rohit यार मान गए। अब तो मेडिसिन की पढ़ाई छोड़ डांस टीचर बन जा, रोहित के साथ जयंत ने सलाह दी। हंसी खुशी की वो शाम बड़ी जल्दी बीत गई। अचानक कलाई घड़ी पर नजर पड़ते ही देवयानी चौंक गई। ग्यारह बजे रात तक वो पहली बार बाहर रही थी। माँ का चिंतित चेहरा याद हो आया। अब हमें जाना है, माँ परेशान होंगी। साथ बैठी रितु हंस पड़ी। अरे घर में तो रोज ही रहती हो, एक दिन यहाँ भी एंजॉय कर लो। नहीं रितु, हमारी परिस्थिति सबसे अलग है, माँ परेशान होंगी, हम जा रहे हैं। देवयानी को खड़ा होते देख रोहित पास आ गया। क्या बात है देवयानी? हमें घर जाना है रोहित। इतनी जल्दी?
हमारे लिए ग्यारह बजे रात का मतलब बहुत देर हो जाना होता है रोहित। ओह, समझा, चलो तुम्हें घर तक छोड़ आऊं। हॉल के बाहर आकर रोहित अपनी मोटर बाइक के पास देवयानी को ले गया। मोटर बाइक में पहले कभी बैठी हो, डर तो नहीं लगेगा? रोहित के चेहरे पर कंसर्न था। नहीं, पर तुमने तो कहा था लड़कियों को घर तक छोड़ने का इंतजाम है। अरे इससे अच्छा इंतजाम क्या होगा देवयानी, मिनटों में घर पहुंच जाओगी। हमें मोटर बाइक पर बैठते डर लगता है, हम कभी नहीं बैठे हैं। अगर कोई रिक्शा मिल जाए तो हम चले जाएंगे। What rubbish, इतनी रात गए अकेले रिक्शा में जाना क्या सेफ होगा? Well, don't behave like a child, come on, मैं बाइक स्टार्ट करता हूँ, तुम मेरे पीछे बैठ जाना। डर लगे तो मुझे कस कर पकड़ लेना, यकीन रखो गिराऊंगा नहीं। देवयानी की झिझक देख फिर कहा, क्या करूं, अभी मेरे पास कार तो है नहीं। चलो जल्दी करो वरना और देर हो जाएगी। विवश देवयानी को रोहित के पीछे बैठना पड़ा। मोटर बाइक के झटकों से डरकर उसका हाथ रोहित के कंधों को जकड़े हुए था। घर के सामने पहुंच रोहित ने मोटर बाइक रोककर देवयानी को उतार कर कहा, डरी तो नहीं? हाँ, माँ को बता देना तुम मेरे साथ आई हो। अगर डांट पड़े तो कोई बात नहीं, पर झूठ बोलना गलत होगा। थैंक्स रोहित, मुझे आज तक माँ से कभी झूठ बोलने की जरूरत नहीं पड़ी, ना पड़ेगी। हम दोनों बहुत अच्छे दोस्त हैं, एक दूसरे की बात खूब समझते हैं। मुझे तुमसे यही उम्मीद थी Devyani. Okay bye, good night. Kick मार रोहित उड़ गया। कल्याणी खिड़की से देख रही थी। अंदर पहुंचते ही देवयानी ने कहा, सॉरी माँ, प्रोग्राम इतना अच्छा था, वक्त का पता ही नहीं लगा। किसके साथ आई थी देवयानी? वो हमारे सीनियर रोहित थे। देख देवयानी, आगे से किसी लड़के के साथ मोटर बाइक पर आने की जरूरत नहीं है, गंभीरता से कल्याणी ने कहा। ठीक है माँ। दूसरे दिन सुबह देवयानी ने अपनी पिछले रात के प्रोग्राम के बारे में बताते हुए उत्साह से माँ से कहा, जानती हो माँ, कल हमें क्या खिताब मिला? मैं तो वहां थी नहीं, कैसे जानूंगी देवयानी? माँ, कल हमें कॉलेज की लता मंगेशकर का खिताब मिला है। हमने उमराव जान की गजल सुनाई थी। हम तो नहीं गाना चाहते थे, पर सबने इतनी रिक्वेस्ट की कि गाना ही पड़ा। कोई बात नहीं, अपनी कला को छिपाना नहीं चाहिए। मुझे खुशी है तेरी गजल सबको पसंद आई। मुस्कुराकर कल्याणी ने देवयानी का उत्साह बढ़ाया। तुम बहुत अच्छी हो माँ, हम तो डर रहे थे कहीं तुम नाराज ना हो। हाँ, तुम्हारे गांव की औरतों वाले प्रोजेक्ट की क्या प्रगति है? देख देवयानी, जो बात छिपाने की जरूरत पड़े उसके लिए मैं नाराज हो सकती हूँ। तूने कुछ गलत नहीं किया। कल गांव के मुखिया से बात की, उम्मीद है अब औरतें हमारे कामों में सहयोग देंगी। ये अच्छी बात है माँ, तुम्हारे लिए मैं बहुत खुश हूँ। तुमने अब जीने के लिए एक मकसद पा लिया है।
मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा मकसद तो तुझे डॉक्टर बनाना है, वो पूरा हो रहा है। कल्याणी हल्के से मुस्कुरा दी। नहीं माँ, कोई भी इंसान किसी दूसरे के नाम पर अपना मकसद पूरा नहीं कर सकता। तुम्हारा मकसद अब उन शोषित स्त्रियों को आत्मनिर्भर बनाना है जिन्होंने खुशी का उजाला कभी जाना ही नहीं है। ऑफिस से प्रोजेक्ट स्वीकृत हो जाए तब जल्दी ही काम शुरू हो जाएगा। ऑफिस वालों का क्या रुख है? मेरे बॉस को योजना बहुत पसंद आई है, उन्होंने रिकमेंड करके फाइल ऊपर भेज दी है। वाह, तब तो बात बन गई समझो। मेरी चिंता छोड़, तू अपनी पढ़ाई पर ध्यान दे। याद रख, तुझे अच्छे नंबरों से पास होना है। घबराओ नहीं माँ, तुम्हारी बेटी हूँ, तुम्हारा नाम रोशन करूंगी। मुझे तुम पर पूरा विश्वास है। काश रोहन और रितु भी तेरी तरह मेहनत से पढ़ते तो आज वो भी किसी प्रोफेशनल लाइन में होते। रोहन तो अभी तक बारहवीं भी पास नहीं कर पाया और रितु मैट्रिक पर ही अटकी है। ओह माँ, तुम आज भी उन लोगों के बारे में सोचती हो जिन्होंने हमें कभी अपना माना ही नहीं, हमेशा हमारा अपमान किया। आज भी रागनी ताई की चेतावनी याद है जब उन्होंने कहा था, रितु के स्कूल में किसी को ना बताना कि हम रितु के रिश्तेदार हैं। देवयानी का मुंह उदास हो आया। जाने दे, अगर उन्होंने गलती की तो हम भी उन जैसी गलती क्यों करें। आज तेरी सफलता से पापा जी जरूर खुश होते होंगे। अच्छा माँ, चलती हूँ, कॉलेज के लिए देर हो रही है। कॉलेज पहुंचते ही रोहित से सामना हो गया। वो सीनियर डॉक्टर के साथ राउंड खत्म करके आया था। हेलो, कल रात माँ ने डांटा तो नहीं? नहीं, पर कहा है आगे से हम किसी के साथ मोटर बाइक पर ना बैठे। उन्हें पता नहीं रोहित किसी ऐरे गहरे की श्रेणी में नहीं आता। एक साल बाद एक जिम्मेदार डॉक्टर बन जाऊंगा। कॉलर ऊंचा कर रोहित ने गर्व से कहा। क्या डॉक्टर बन जाने से कुछ खास बन जाते हैं रोहित? हम तो चाहते हैं एक आम इंसान की तरह रहते हुए अपना काम करें। ओ गॉड, तुम सचमुच सबसे बहुत अलग हो देवयानी। बाय the way, आपके जीवन का उद्देश्य क्या है? हल्के से मुस्कुराते रोहित ने पूछा। हम अपने पापा के गांव में काम करेंगे रोहित। उस गांव में पापा एक अस्पताल खोलना चाहते थे। देवयानी के चेहरे पर उदासी की छाया घिर आई। अच्छा, क्या तुम्हारे अस्पताल में मुझे भी काम मिल सकेगा? तुम्हारे पापा का शहर में इतना बड़ा नर्सिंग होम है, तुम्हें तो उनके काम में मदद देनी होगी। ये तो वक्त ही बताएगा मैं क्या करूंगा। अच्छा, अब चलता हूँ, कल फिर मिलेंगे।
कल्याणी के कार्यालय में उसकी योजना स्वीकृत हो गई। कल्याणी योजना का प्रथम चरण जल्दी शुरू करना चाहती थी। महिमा जी और देवयानी की सलाह थी, पहले चरण में औरतों को साक्षर बनाने के साथ कुछ घरेलू बुनियादी कामों को शुरू किया जाए। गांव की औरतें चटाई मूढ़े बनाती हैं। कशीदाकारी का हुनर भी शरबती, जमीला जैसी कई स्त्रियों के पास है। इन कामों के साथ लिफाफे बनाना, टोकरी बुनना जैसे कामों को जोड़ा जा सकता है। माँ, हमारे पास एक कशीदाकारी वाला बेड कवर है। अगर गांव की स्त्रियां वैसे बेड कवर, तकिया गिलाफ, मेज पोश बना सके तो शहरों में ऐसे सामान की खूब मांग होगी। देवयानी का चेहरा चमक रहा था। हाँ कल्याणी, देवयानी ठीक कह रही है। अब शहरों में ही क्यों, विदेशों में भी हाथ की बनी कलात्मक वस्तुओं की बहुत मांग है। मैं तो कहती हूँ साड़ियों और सलवार सूट का भी काम शुरू कराना चाहिए। हाँ माँ, एक सलवार सूट पर मेरे लिए भी बेल बूटे कढ़वा देना। देवयानी उत्साहित थी। घबरा मत, तेरी शादी के लिए तेरी माँ साड़ी पर भी कशीदाकारी करवा देगी। क्यों कल्याणी, ठीक कहा ना? महिमा जी ने परिहास किया। छी मौसी, अब तुम भी मजाक करने लगी। हमें नहीं करनी है शादी। देवयानी तुनक गई। अच्छा भाई, मत करना शादी। चल मौसी को एक कप बढ़िया चाय तो पिला। अभी लाई मौसी। कल्याणी और महिमा जी उद्घाटन समारोह की योजना बनाने लगी। दोनों समारोहों को एक खास कार्यक्रम बनाना चाहती थी। दो कप चाय के साथ देवयानी आ पहुंची। माँ और मौसी की बातें ध्यान से सुनती देवयानी को अचानक एक बात याद हो आई। माँ, मेरे दिमाग में एक और सुझाव है। इस काम की चाबी तुम्हारे पास है। मेरे पास कौन सी चाबी है देवयानी? कल्याणी सोच में पड़ गई। अपना बक्सा कभी खोला है माँ? देवयानी मुस्कुरा रही थी। मेरे बक्से में क्या खास है देवयानी? हमेशा ही खुला पड़ा रहता है। मैं उस बक्से की बात कर रही हूं जिसमें तुम्हारे बनाए चित्र रखे हैं माँ। शायद तुम नहीं जानती आजकल मधुबनी पेंटिंग्स कितनी डिमांड में है। तुम औरतों को अपनी ये कला सिखाकर कई आधुनिक चीजें बनवा सकती हो। सच कल्याणी, तुम्हारी इस कला के बारे में तो मुझे पता ही नहीं था। पंद्रह दिन पहले एक प्रदर्शनी में साड़ियों, टाई, स्कार्फों पर मधुबनी शैली के चित्र बने थे। ये चीजें हाथों हाथ बिक गई। महिमा जी ताज्जुब में थी। अगर ये संभव है तो मैं गांव की औरतों को चित्र बनाने की कला जरूर सिखाऊंगी। घरेलू औरतें तीज त्योहारों पर दीवारों और आंगन या दरवाजों पर अल्पना बनाती ही हैं। उनके इस शौक को बस व्यावसायिक रंग देना होगा। कल्याणी के चेहरे पर आत्मविश्वास था। देवयानी के कॉलेज में इंटर कॉलेज नृत्य प्रतियोगिता आयोजित की जानी थी। एक दिन बातों बातों में देवयानी ने अपने साथ की लड़की नीता से कह दिया था, उसे नृत्य की शिक्षा नहीं मिली है, पर उसकी नृत्य में बहुत रुचि है।
अगर तूने क्लासिकल डांस सीखा होता तो क्या स्टेज परफॉर्मेंस दे सकती थी देवयानी? पता नहीं, पर कभी कभी जी चाहता है मैं भी नृत्य कला में प्रवीण होती। अगर तुझे नृत्य कला का इतना ही शौक है तब तो फिल्मी गानों पर जरूर नाचती होगी। नहीं, हमें लोक गीतों पर नृत्य करना अच्छा लगता है। बचपन में गांव में हम सब लड़कियां मिलकर त्योहारों पर खूब नाचते थे। बचपन की मीठी याद की खुशी से देवयानी का चेहरा जगमगा उठा। कॉलेज के नोटिस बोर्ड पर नृत्य प्रतियोगिता के लिए देवयानी का नाम लिखा देख रोहित चौंक गया। वाह, मुझे तो पता ही नहीं था संगीत के साथ साथ तुम नृत्य कला में भी एक्सपर्ट हो। क्या तुमसे ये किसने कहा? देवयानी ताज्जुब में आ गई। अरे, पूरा कॉलेज जान गया है, अपना नाम नोटिस बोर्ड पर नहीं देखा? नोटिस बोर्ड पर अपना नाम देख देवयानी चौंक गई। ऑर्गेनाइजर ने देवयानी का नाम हटाने से साफ इनकार कर दिया। उसका नाम दूसरे कॉलेजों तक भेजा जा चुका था। बात अब कॉलेज के प्रेस्टीज की थी। दूसरी कोई लड़की लोक नृत्य के लिए प्रस्तुत नहीं थी। आशा नाम की लड़की कथक नृत्य के लिए और सीता भरतनाट्यम नृत्य प्रतियोगिता में भाग ले रही थी। देवयानी समझ गई ये नीता की चाल है। नीता से जब पूछा तो उसने साहस से जवाब दे डाला, देख देवयानी, तेरी बातों से मैं जान गई तुझ में नृत्यांगना छिपी हुई है। एक बात समझ ले, गांव की सौंधी माटी वाले गीतों पर तेरे पांव उसी तरह थिरक उठेंगे जैसे कभी बचपन में थिरकते थे। नहीं नीता, हमें अपनी हंसी नहीं उड़वानी है। गीत गाना दूसरी बात है, पर स्टेज पर नृत्य करना एकदम अलग बात है। हमसे नहीं होगा। होगा, जरूर होगा, बस एक बार ठान ले तो तू क्या नहीं कर सकती देवयानी। घर में नाच गा लेना चलता है, पर हजारों की भीड़ में स्टेज पर जाना संभव नहीं होगा। माँ सुनेंगी तो नाराज होंगी नीता। माँ को मनाने और तेरे रिहर्सल की जिम्मेदारी मेरी है देवयानी। दूसरे ही दिन नीता कल्याणी से मिलने जा पहुंची। कल्याणी को मनाने में देर जरूर लगी, पर नीता के तर्कों के आगे कल्याणी को हथियार डालने ही पड़े। नीता ने कॉलेज की कुछ लड़कियों को इकट्ठा कर लिया। देवयानी के गीतों को उन्हें स्वर देना था। कॉलेज की ऑर्केस्ट्रा टीम ने म्यूजिक देना स्वीकार कर लिया। एक बार फिर देवयानी का बचपन सजीव हो उठा। उत्साह के साथ वो लोक नृत्य की तैयारी में जुट गई। कल्याणी भी बेटी को उत्साहित करती। उसी व्यस्तता में कल्याणी की योजना का उद्घाटन दिवस आ पहुंचा। योजना का उद्घाटन करने स्वयं ऑफिस के डायरेक्टर आए थे। समारोह में महिमा जी, सुनीता कुसुम के साथ देवयानी भी उपस्थित थी। गांव की स्त्रियां कौतुक से तैयारी देख रही थीं। वे ये समझने में असमर्थ थीं कि उतना बड़ा आयोजन उनके लिए हो रहा था। चंदन और उसके नौजवान साथियों में खासा उत्साह था। पुरुष वर्ग के बीच जरूर फुसफुसाहट चल रही थी।
पारो और बंतों के साथ गांव की लड़कियों ने नृत्य प्रस्तुत कर समा बांध दिया। नृत्य के बीच पारो देवयानी को भी खींचकर ले गई। सचमुच लोक संगीत की लय पर देवयानी के पांव आसानी से थिरक उठे। नीता ठीक कहती थी, बचपन का नृत्य आज फिर साकार था। स्त्रियों के सामने ऊल लिखकर कल्याणी ने समझाया, उसकी योजना स्त्रियों के ही नहीं उनके परिवार की जिंदगी में उजाला लाएगी। घूंघट की ओर से कुछ स्त्रियां मुस्कुराईं और लड़कियों ने उतावली में ऊल लिखना शुरू कर दिया। कल्याणी की योजना ने स्त्रियों की आंखों में सपने जगा दिए। उनकी समझ में आ गया, आत्मनिर्भर बनकर ही वे सुखी हो सकती हैं। शुरू शुरू में पढ़ने के नाम पर औरतों को संकोच होता, पर धीरे धीरे वे खुलने लगी। उन्हें पढ़ने के लिए जया और नमिता नाम की दो हंसमुख लड़कियां आने लगीं। जिस दिन पहली बार उन्होंने अपना नाम लिखा, उनकी खुशी देखते बनती थी। स्लेट पर सिर झुकाए पारो को लिखता देख बंतो ने छेड़ा, अरे ये क्या, पारो ने अपने नाम की जगह चंदन का नाम लिख दिया। चल झूठी कहीं की, हमने तो अपना ही नाम लिखा है दीदी, हमें बंतों से बात नहीं करनी है। पारो ने झूठा गुस्सा दिखाया। ओए होए, मन मन भावे मुड़िया हिलावे, सच कह तेरे मन में बस चंदन का ही नाम बसता है या नहीं? पारो हंस रही थी। हाँ हाँ बसता है, तेरा क्या जाता है, तू भी तो मनोहर पर मरती है। औरतें हंस पड़ी। कल्याणी का ये केंद्र सिर्फ काम सीखने सिखाने का ही केंद्र नहीं था, बल्कि स्त्रियों के लिए वह मनोरंजन की भी जगह थी। हंसी ठिठोली करती स्त्रियों को काम करना सहज लगता। कपड़ों पर फूल काटते उनके सपने खिलते जाते। उनके बनाए कलात्मक सामान को देख लोग आश्चर्य करते। पारो और चंदन की शादी तय हो गई थी। पारो अपने लिए एक साड़ी पर कशीदाकारी कर रही थी। खुशी में समय बीतता जा रहा था। देवयानी के कॉलेज में नृत्य संध्या की तिथि आ पहुंची। कल्याणी ने देवयानी के लिए हल्के गुलाबी रंग का लहंगा चुन्नी तैयार किया था। लहंगे चोली और चुन्नी पर सुनहरे बूटे चमक रहे थे। मंच पर गांव का दृश्य बनाया गया था। कुएं के पास पनिहारिन बनी देवयानी अपूर्व लग रही थी। धड़कते दिल से गीत के बोलों पर देवयानी ने नृत्य प्रस्तुत किया। नृत्य की समाप्ति पर एक क्षण के सन्नाटे के बाद हॉल तालियों से गूंज उठा। सपने से जगाए गए से लोग विस्मय विमुग्ध थे। प्रतियोगिता के निर्णय की घड़ी आ गई। कथक नृत्य में कॉलेज की आशा को तीसरा स्थान मिला। सीता किसी भी पुरस्कार से वंचित रही। देवयानी के प्रथम पुरस्कार की घोषणा का दर्शकों ने जोरदार तालियों से स्वागत किया। नीता ने देवयानी को गले से लगा लिया।
तूने आज कॉलेज का सम्मान बढ़ाया और मेरे विश्वास की रक्षा की है देवयानी। अब किसी भी चीज को असंभव मत समझना। Thanks नीता, तूने मुझे नई हिम्मत और ताकत दी है। तेरी बात हमेशा याद रखूंगी। पुरस्कार ग्रहण कर मंच से उतरती देवयानी को रोहित ने रोक लिया। कॉन्ग्रेचुलेशंस, अब कितने सरप्राइजेस दोगे देवयानी? जितना तुम्हें जानता हूं मुग्ध होता जाता हूं। शुक्रिया। वैसे हम इतनी तारीफ के लायक नहीं हैं रोहित। हमें तो ये पता भी नहीं था हम स्टेज पर डांस कर सकते हैं, शर्माती देवयानी ने कहा। आज की तुम्हारी इस सफलता के लिए मेरी ओर से ट्रीट तय रही। बोलो, कहाँ चलना है? कहीं नहीं, माँ घर में इंतजार कर रही होंगी। ओह, मैं तो भूल ही गया, वो भी तो कंपटीशन के रिजल्ट का इंतजार कर रही होंगी। चलो मैं ड्रॉप कर देता हूँ। नहीं, तुम्हारी मोटर बाइक से कहीं भी ना जाने का माँ से वादा किया है। सॉरी रोहित। अजी, आज हम देवयानी दी ग्रेट के लिए बाइक नहीं कार लाए हैं। अब तो चलें। सकुचाती देवयानी रोहित के साथ आगे की सीट पर बैठ गई। घर पहुंची देवयानी के साथ रोहित भी उतर आया। देवयानी के विस्मय पर हंसते रोहित ने कहा, आज तो माँ जी से मिलकर ही वापस जाऊंगा। इजाजत है? अपने आप निर्णय ले लिया, फिर इजाजत का सवाल ही कहाँ उठता है। दरवाजा खोलती कल्याणी देवयानी के साथ खड़े रोहित को देखकर ताज्जुब में पड़ गई। कल्याणी का संशय खुद अपना परिचय देकर रोहित ने दूर कर दिया। माँ जी, रोहित फाइनल ईयर कंप्लीट कर रहा हूँ। देवयानी के गुणों का प्रशंसक हूँ। सोचा इतनी गुणवान लड़की की माँ से मिलना जरूरी है। अच्छा अच्छा, आओ। माँ, मुझे लोक नृत्य में फर्स्ट प्राइज मिली है। खुशी से उमगती देवयानी ने माँ को बताया। चल, तेरी मेहनत सफल हुई। बस क्या इतना कहना ही काफी है? मैं तो मिठाई खाए बिना टलने वाला नहीं हूं माँ जी। जरूर, लेकिन आज तो बस घर का हलवा ही मिल सकेगा। पहले से पता होता तो मिठाई मंगा कर रखती, कुछ संकोच से कल्याणी ने कहा। अरे वाह, मजा आ गया। घर के हलवे के सामने बाजार की मिठाई कौन पसंद करेगा। जब तक मम्मी थी हर मंगल को हलवा बनाती थी। रोहित उदास था। तुम्हारी मम्मी को क्या हुआ रोहित? दो दिन की बीमारी में माँ ये दुनिया छोड़ गई। पापा भी कुछ नहीं कर सके। हाँ बेटा, ऊपर वाले के सामने किसी की नहीं चलती। देवयानी के पापा की क्या जाने की उम्र थी। कल्याणी ने लंबी सांस ली। होने को कोई नहीं टाल सकता, पर देखिए देवयानी की वजह से माँ के रूप में आप मिल गई। मैं आपको माँ कह सकता हूँ। क्यों नहीं रोहित, जब जी चाहे हलवा खाने आ जाना। कल्याणी हल्के से मुस्कुरा दी। ये हुई ना बात देवयानी, तुम बस बातें ही सुनती रहोगी या मेरा हलवा भी लाओगी?
हंसी खुशी में वो शाम बीत गई। उस दिन के बाद से रोहित अक्सर देवयानी के साथ घर आ जाता। रोहित के आने से घर जैसे चहक उठता। कल्याणी की इजाजत ले रोहित कभी कभी देवयानी को किसी रेस्टोरेंट या पार्क जैसी जगहों में भी ले जाता। ना जाने क्यों देवयानी को रोहित के साथ देख कल्याणी के मन में रोहित के लिए बहुत प्यार और ममता उमड़ आती। दिन महीने साल बीतते देर नहीं लगती। दो वर्षों में कल्याणी का केंद्र एक खुशहाल केंद्र बन चुका था। गांव की औरतों का हुनर उनके बनाए सामान में चमकता। गांव के प्रधान और ब्लॉक डेवलपमेंट अधिकारी भी प्रसन्न थे। उनकी मदद से औरतों का बनाया सामान शहर के बिक्री केंद्रों में जाने लगा। पहली बार जब औरतों के हाथों में पैसे आए तो सब खुशी में जी भरकर नाची। जमीला चाची ने चेतावनी दे डाली, याद रखो ये हमारी मेहनत की कमाई है, इससे हम अपने बच्चों को पढ़ाएंगे, उन्हें अच्छा खाना खिलाएंगे। ये पैसा मर्दों की दारू के लिए नहीं देना है। हाँ चाची, इतना ही नहीं, हम शराबी पति के लिए दरवाजे नहीं खोलेंगे, शरबती ने जोरदार आवाज में घोषणा कर डाली। आज तुम सच्चे अर्थों में साक्षर बनी हो, बस इसी तरह तुम्हें आगे बढ़ते जाना है। कल्याणी ने हौसला बढ़ाया। हाँ दीदी, हम आपके साथ आगे ही बढ़ते जाएंगे, बंतो ने खुशी से कहा। तुम सबके लिए एक और खुशखबरी है, अगले महीने तुम्हारे लिए हथकरघा आ रहा है। तुम्हें हथकरघे पर कपड़ा बुनना सिखाया जाएगा। जुग जुग जियो बेटी, तुमने तो हमारे सपने सच कर दिए। बूढ़ी काकी ने कल्याणी को सच्चे मन से आशीर्वाद दिया। देवयानी मेडिसिन के तीसरे वर्ष की पढ़ाई पूरी कर रही थी। माँ की विजय गाथा उसे विस्मित करती। माँ, तुम गांव की औरतों की प्रेरणा हो, उनका जीवन तुमने बदल दिया, पर अपने लिए क्या कर रही हो? क्या मतलब है तेरा? यही कि तुम समाज कल्याण में एमए क्यों नहीं कर लेती? सबके विकास के साथ तुम्हें अपना भी विकास करना चाहिए, तभी पापा की आत्मा को संतोष मिलेगा। दृढ़ स्वर में देवयानी ने कहा। तू ठीक कहती है, मैं आज ही से पढ़ाई शुरू करूंगी। तेरी मेडिसिन की पढ़ाई पूरी होगी और मैं भी एमए कर लूंगी। चलो अब घर में दो दो विद्यार्थी हो गए। प्यार से देवयानी ने मां के गले में हाथ डाल दिए। दूसरे दिन देवयानी को अपनी प्रोन्नति का ऑर्डर मिला। उसे वरिष्ठ समाज कल्याण अधिकारी बनाया गया था। डायरेक्टर ने सबके सामने कल्याणी की प्रशंसा करते हुए कहा, हमारे समाज को कल्याणी जैसी कर्मठ स्त्रियां चाहिए। कल्याणी ने तो गांव की स्त्रियों तक उजाला पहुंचाया है। मैं कल्याणी के उज्जवल भविष्य की कामना करता हूं।
उस दिन रोहित देवयानी के साथ कल्याणी को भी जबरन रेस्टोरेंट ले गया। वर्षों बाद कल्याणी ने बाहर की जगमगाहट देखी थी। उसके संकोच पर रोहित हंस पड़ा। अपने को पहचानिए माँ, आज आप भले ही लोगों से अपरिचित हैं, पर जल्द ही लोग आपको एक समाज सेविका के रूप में सम्मान देंगे। उस दिन आपको ट्रीट देनी होगी। रोहित की आवाज में विश्वास था। देवयानी और कल्याणी अपनी अपनी पढ़ाई में जुट गईं। कार्यालय, घर के दायित्वों के साथ कल्याणी गांव की औरतों के प्रति पूरी तरह सजग थी। हथकरघा केंद्र चालू हो गया था। पारो अपने चंदन के लिए एक दोशाला बुन रही थी। पांच दिन बाद पारो की शादी थी। उसके पहले उसे दोशाला पूरा कर लेना था। पारो और चंदन की शादी में खूब धूम धड़ाका रहा। बंतो और उसकी सहेलियों ने पूरी रात नाच गाकर खुशी मनाई। चंदन के जूते बंतो ने चुराकर अच्छी रकम वसूल की। कल्याणी और देवयानी के साथ रोहित भी शादी में शामिल होने आया था। बंतो ने देवयानी को छेड़ा, ए दीदी, तुम्हारे साथ तुम्हारा दूल्हा आया है क्या? एकदम राजकुमार सा लगे है। छी, जो मुंह में आया बक देती है। माँ से तेरी शिकायत करनी होगी बंतो। देवयानी का चेहरा लाल हो आया। रोहित हल्के से मुस्कुरा दिया। पारो की शादी की धूमधाम खत्म होने के बाद औरतें अपने काम में लग गईं। उनका केंद्र अब चेतना के नाम से जाना जाता था। कुछ पत्रकारों ने आकर जब चेतना केंद्र की प्रगति देखी तो अपने अखबारों में कल्याणी की भूरी भूरी प्रशंसा कर डाली। अखबारों की खबर जिले और राज्य तक पहुंची। सर्वसम्मति से उस गांव को सर्वश्रेष्ठ गांव का पुरस्कार देने का निर्णय लिया गया। पुरस्कार समारोह में कई पत्रकार, कलेक्टर महोदय के साथ कई गणमान्य व्यक्ति उपस्थित थे। कल्याणी को मंच के बीच में स्थान दिया गया था। ग्राम प्रधान ने ईमानदारी से स्वीकार किया कि उसके गांव की औरतों के विकास का श्रेय कल्याणी को जाता है। आज गांव की सभी स्त्रियां साक्षर बन चुकी हैं। पत्रकारों ने जब कल्याणी से चेतना के भविष्य की योजनाओं के बारे में पूछा तो उसने सच्चाई से जवाब दिया, सरकार ने पंचायत में तैंतीस प्रतिशत स्थान स्त्रियों के लिए नियत किए हैं। मैं चाहती हूँ चेतना की स्त्रियां सच्चे अर्थों में पंच बनकर फैसले सुनाएं। वे किसी के दबाव में काम ना करें। आपकी इच्छा पूरी होगी दीदी। इस बार पारो और जमीला चाची पंचायत में जाएंगी, ये हमारा फैसला है, शरबती ने पूरे विश्वास से कहा। औरतों ने तालियां बजाकर शरबती की बात का अनुमोदन किया। मैं ये भी चाहती हूँ कि स्त्रियां अपना बैंक चलाएं। जिस दिन वे ऐसा कर सकेंगी, मैं समझूंगी मेरा कार्य सफल हुआ। तालियों की गड़गड़ाहट के साथ कल्याणी का अभिनंदन किया गया। दूसरे दिन समाचार पत्रों में कल्याणी के चित्र के साथ उसके कार्यों की भूरी भूरी प्रशंसा की गई थी। समाचार पढ़ते कमलकांत का सीना गर्व से फूल उठा। पत्नी को बुलाकर कहा, जिस बहू का हमने तिरस्कार कर घर से निकाल दिया, आज उसकी वजह से हमारा खानदान गौरवान्वित है सरस्वती। पत्नी की कोई प्रतिक्रिया ना देख उन्होंने फिर कहा, चलो हम चलकर अपनी बहू और पोती को घर ले आए। अब तो देवयानी डॉक्टर बनने वाली होगी। हमारे परिवार का नाम और सम्मान हमारी पोती ने बढ़ाया है। क्या वे हमारे साथ आएंगी? हम अगर कोशिश करेंगे तो वो क्यों नहीं आएंगी सरस्वती? आखिर देवयानी हमारा खून है, हमारे अमर की निशानी है। सास ससुर को अचानक अपने घर आया देख कल्याणी चौंक गई। उनके पांव छू आदर से बिठाया। कमलकांत ने बिना किसी भूमिका के कहा, हम तुम दोनों को लेने आए हैं बहू, अपने घर चलो। हम अपने घर में ही हैं पापा जी, आप किस घर में ले जाने की बात कर रहे हैं? शांत स्वर में कल्याणी ने कहा, ये तुम्हारा घर नहीं है बहू, किराए का घर अपना नहीं हो सकता। अमर का घर तुम्हारी प्रतीक्षा कर रहा है। नहीं पापा जी, इस घर ने हमें वो सब कुछ दिया है जो आपका बेटा हमें देना चाहता था। वैसे भी अमर का घर तो वो गांव है जहां देवयानी जाकर उनके अधूरे सपने पूरे करेगी। हमें क्षमा करें पापा जी। हाँ, हमारे इस छोटे से घर में आपका हमेशा स्वागत रहेगा। देख लिया, तुमने ही इसे पढ़ने की इजाजत दी। आज ये जो कुछ भी है उसके लिए तुम्हारा एहसान मानने की जगह उल्टे जवाब दे रही है। चलो हम चलते हैं। सरस्वती क्रुद्ध थी। क्षमा करें माँ, पापा जी और आप हमेशा हमारे पूज्य रहेंगे। पापा जी, आपने हमारी जो सहायता की उसके लिए मैं आपकी बहुत आभारी हूँ। अगर हम कभी आपके काम आ सकें तो प्रसन्नता होगी। बड़े विनम्र स्वर में कल्याणी ने अपनी बात कह दी। रहने दो, भगवान ना करे हमें कभी तुम्हारी जरूरत पड़े। तुम्हारी औकात ही क्या है। चलिए जी चलें, मैं तो पहले ही यहाँ नहीं आना चाहती थी। सरस्वती का आक्रोश शब्दों में फूट पड़ा। चुप रहो सरस्वती, इसी अभिमान की वजह से हमने बेटा खोया, घर आई बहू और बेटी का निरादर किया। अब और एक शब्द भी मत कहना। हमें माफ करना बहू, देवयानी को देखने की साथ थी, उसे हमारा आशीर्वाद देना। स्नेह विगलित कंठ से आशीर्वाद दे कमलकांत चले गए। कॉलेज से वापस लौटी देवयानी से कल्याणी ने सास ससुर के आगमन की बात बताई। देवयानी को निर्णय लेने में देर नहीं लगी। तुमने ठीक किया माँ, वो घर कभी हमारा था ही नहीं। एक एक पल हमने अपमान के साथ जिया। हाँ, बाबा के मन में जरूर कभी हमारे लिए दया उमड़ती थी, पर घर के बाकी सदस्य हमें सिर्फ नफरत की नजरों से देखते रहे। ऐसे खून के रिश्तों के मुकाबले महिमा मौसी के साथ रिश्ते को मैं ज्यादा बड़ा मानती हूँ माँ। ठीक कहती है देवयानी, तूने मेरे मन का भार हल्का कर दिया। चल हाथ मुंह धोकर कुछ खा ले।
तुम्हारी पढ़ाई का क्या हाल है माँ? जानती हो एक साल बाद मैं पूरी डॉक्टर बन जाऊंगी। मेरे साथ तुम्हें भी एमए कर लेना है। घबरा नहीं, तुझसे पीछे नहीं रहूंगी, सहास्य कल्याणी ने कहा। रोहित मेडिसिन की पढ़ाई पूरी कर डॉक्टर बन चुका था। ना जाने क्यों पिता के नर्सिंग होम में काम करने की जगह वो अपने ही मेडिकल कॉलेज में रेजिडेंस की तरह जॉब करने लगा। देवयानी पूछ बैठी, क्या बात है रोहित, अपने पापा की शानदार नर्सिंग होम छोड़कर तुम यहाँ जॉब कर रहे हो? कहीं अपने पापा से लड़ाई तो नहीं कर डाली? देवयानी ने परिहास किया। सच कहूं तो इस कॉलेज में मुझे जो अनमोल रत्न मिला है उसे छोड़कर स्वर्ग जाना भी संभव नहीं है देवयानी। वैसे मैं क्या लड़ाका इंसान लगता हूं जो अपने पापा से भिड़ जाऊंगा? रोहित हंस रहा था। अरे इस जगह तुम्हें कोई रत्न मिल गया, कमाल की बात है। कहाँ है वो रत्न? देवयानी हंस रही थी। वो रत्न तुम हो देवयानी, कभी सोचा नहीं था यहाँ तुम जैसा हीरा मिल सकेगा। क्या मुझ जैसी मामूली लड़की को तुम हीरा कह रहे हो रोहित? तुम नहीं जानती तुम क्या हो देवयानी। सच्चाई तो ये है मैं तुम्हें बेहद प्यार करता हूँ। लगता है तुमसे एक पल अलग रहना भी भारी पड़ेगा। बस इसीलिए यहाँ जॉब ले लिया है। I love you Devyani. नहीं रोहित, ऐसा मत कहो, हमें डर लगता है। देवयानी जैसे घबरा सी गई। किससे डरती हो देवयानी, मुझसे या मेरे प्यार से? सच कहो, क्या तुम मुझसे प्यार नहीं करती देवयानी? रोहित की सवालिया निगाहें देवयानी के चेहरे पर गड़ी थीं। हमें कुछ नहीं पता रोहित, प्लीज ऐसी बातें मत करो। हमारी जिंदगी का मकसद प्यार या शादी नहीं है। तुम्हारा मकसद ही मेरा मकसद होगा। तुम्हारे रास्ते में कभी बाधा नहीं बनूंगा, ये मेरा वादा है। रोहित गंभीर था। ऐसा नहीं हो सकता, अपनी वजह से तुम्हारी जिंदगी बर्बाद नहीं कर सकते रोहित। तुम शानो शौकत की दुनिया में पले बड़े हो। मैंने कांटों का रास्ता तय किया है, उस रास्ते पर तुम नहीं चल सकोगे रोहित। आजमा कर देखो देवयानी, तुम्हारे साथ कांटे भी फूल बन जाएंगे। ये बातें सच नहीं होती रोहित। जिंदगी की कड़वाहट प्यार व्यार भुला देती है। कुछ भी कहो, मैंने तय कर लिया है, तुम्हारे सिवा किसी और लड़की से शादी ना करूंगा, ना प्यार। तुम ही मेरी जिंदगी की पहली और आखिरी लड़की हो और हमेशा रहोगी। सोचकर जवाब देना देवयानी। देवयानी को कुछ कहने का मौका दिए बिना रोहित तेज कदमों से चला गया। घर आई देवयानी को सोच में डूबा देख कल्याणी ने प्यार से वजह जाननी चाहिए। बिना कुछ छिपाए देवयानी ने रोहित के प्रस्ताव के बारे में सब कुछ बता दिया।
कल्याणी को अपना अतीत याद हो आया। अमर के प्रस्ताव को भी वो आसानी से कहाँ स्वीकार कर पाई थी। आज कल्याणी को साफ नजर आ रहा था रोहित और अमर में कितना साम्य है। शायद इसी वजह से रोहित के साथ देवयानी को घूमने फिरने की छूट उसने दे रखी थी। अमर की तरह ही रोहित देवयानी से सच्चा प्यार करता है। बेटी के माथे पर आई लटे प्यार से सहलाती कल्याणी ने कहा, सच्चा प्यार किस्मत से मिलता है देवयानी। अगर इस प्यार को ठुकरा दिया जाए तो शायद जिंदगी भर पछताना पड़ सकता है। नहीं माँ, अभी मैं शादी या किसी भी दूसरे बंधन के लिए तैयार नहीं हूँ। इंटर्नशिप खत्म करके मैं पापा के गांव जाऊंगी। पापा का अधूरा सपना मुझे ही पूरा करना है। अब आगे कभी इस बारे में बात मत करना। बेटी के दृढ़ चेहरे को देख कल्याणी की और कुछ कहने की हिम्मत ही नहीं हुई। कल्याणी का एमए का रिजल्ट और देवयानी की एमबीबीएस की डिग्री एक साथ ही मिली। कल्याणी ने एमए परीक्षा प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण की थी और देवयानी ने पूरे कॉलेज में टॉप किया था। देवयानी के प्रोफेसर डॉक्टर राघव ने कहा था, मैं चाहता हूं तुम रिसर्च वर्क करके कोई नई खोज करो। तुम जैसी ज़हीन लड़की साधारण डॉक्टर भर बनकर रह जाए, ये ठीक बात नहीं है। Thanks sir, मेरी ज़रूरत एक ऐसे गांव में है जहां बरसों से मेरा इंतज़ार किया जा रहा है। मुझे माफ़ करें, पर मैं वचनबद्ध हूँ। घर पहुंचने पर कल्याणी ने देवयानी को एक और खुशखबरी दी। कल्याणी के कार्यालय में निर्देशक के रिक्त पद पर कल्याणी की नियुक्ति की गई थी। माँ का चमकता चेहरा देख देवयानी का मन संतोष से भर उठा। ओह माँ, आज तुमने पापा के सपने साकार कर दिए। अब तो जिंदगी तुम्हारी मुट्ठी में है। मुझे तुम पर गर्व है माँ। गर्व तो मुझे भी अपनी बेटी पर है। मेरा सच्चा गौरव तो तू मेरी बेटी देवयानी है। माँ, मैंने गांव में चौधरी जी को चिट्ठी भेजी है। उन्हें लिखा है मैं गांव पहुंच रही हूँ, हमारा घर ठीक करा दें। तू क्या अकेली वहां रह सकेगी देवयानी? मैं भी तेरे साथ चलूंगी। मैं यहाँ की नौकरी छोड़ दूंगी। ना बाबा, ऐसा गजब मत करना। तुम्हारे चले जाने के बाद तुम्हारे चेतना केंद्र का क्या होगा? सुना है जल्दी ही गांव में औरतें अपना बैंक खोलना चाह रही हैं। हाँ देवयानी, जब से पारो और जमीला चाची पंचायत में आई हैं, चेतना केंद्र दिन ब दिन तरक्की ही करता जा रहा है। पारो इस साल मैट्रिक की तैयारी कर रही है। चंदन की मदद से पारो अपने काम आसानी से पूरे कर लेती है। चंदन बहुत समझदार युवक है। काश गांव के और पुरुष भी उसकी तरह समझदार होते। वैसे गांव के कई नौजवानों की सोच में बदलाव आया है। प्रधान जी का बेटा भी चेतना केंद्र की तरक्की में साथ दे रहा है। ये तो अच्छी बात है माँ, अब मुझे जाने की तैयारी करनी है।
समझ में नहीं आता तेरे बिना कैसे जी सकूंगी। कल्याणी उदास थी। तुम अकेली कहाँ हो माँ? यहाँ तो महिमा मौसी और चेतना का भरा पूरा परिवार तुम्हारे साथ है। अकेले तो हम अपने बाबा के घर में थे। उन बातों को भूल जा देवयानी। गांव में चौधरी काका की उम्र हो गई है, पर उनके साथ तेरे पापा को प्यार करने वाले और लोग तेरा ख्याल रखेंगे, इसी बात का संतोष है। कल्याणी ने गहरी सांस ली। हाँ माँ, ठीक कह रही हो। चौधरी काका ही क्यों, गांव में पापा को प्यार करने वाले कम तो नहीं हैं। जो पापा को प्यार करते थे वो क्या उनकी बेटी को प्यार ना करेंगे? मेरी सहेलियां भी तो गांव में होंगी। रमा काकी, सुगना बुआ सब हमें कितना प्यार करती थी। देवयानी पुरानी मीठी यादों में खो गई। अरे अपने गोपाल भैया को भूल ही गई, तुझे पीठ पर बैठाकर गांव भर का चक्कर लगाता था। उन्हें कैसे भूल सकती हूँ, पापा के सबसे बुद्धिमान छात्र थे। अब ना जाने वो कहाँ होंगे। हाँ देवयानी, गांव छोड़े अरसा हो गया, ना जाने कौन कहाँ होगा। घबराओ नहीं माँ, मैं नए रिश्ते जल्दी ही कायम कर सकती हूँ और पुराने रिश्तों को तोड़ भी आसानी से देती हो। क्यों, ठीक कहा ना देवयानी? खुले दरवाजे से अंदर आए रोहित ने कटु स्वर में कहा, अरे रोहित, तुम कब आए? तब ही जब तुम नए रिश्ते कायम कर रही थी। सॉरी रोहित, मेरा वो मतलब नहीं था। तुम्हारा जो भी मतलब हो मैं समझना नहीं चाहता। बस इतना बता दो, नए रिश्ते बनाने कब जा रही हो? कम से कम तुम्हें जाते वक्त अपनी शुभकामनाएं तो दे सकूं। चौधरी काका की चिट्ठी आते ही खबर करूंगी रोहित, और प्लीज इतने कड़वे मत बनो। हम अच्छे दोस्त थे और हमेशा अच्छे दोस्त बने रहेंगे। इस कृपा के लिए एक बार फिर शुक्रिया। अब चलता हूँ। अरे बेटा, जब आए हो तो खाना खाकर जाओ। कल्याणी जैसे सोते से जागी। नहीं माँ, भूख नहीं है। रोहित तेजी से चला गया। कल्याणी उदास हो गई। देख रही है देवयानी, तेरे जाने की बात सुनकर रोहित का मुंह कैसा सूख गया है। खिले खिले चेहरे पर काली बदली छा गई है। तू शादी के बाद भी तो अपना काम कर सकती है। ओह माँ, फिर वही पुराना राग मत अलापो। जाते वक्त मेरा मूड तो खराब मत करो। देवयानी गांव जाने को तैयार थी। कल्याणी ने मंगल तिलक लगाकर आशीर्वाद दिया। देवयानी के लाख मना करने के बावजूद रोहित उसे गांव तक छोड़ने अपनी कार ले आया था। रास्ते भर रोहित चुप बैठा ड्राइव करता रहा। गांव में प्रविष्ट होते ही देवयानी चहक उठी। वो देखो रोहित, उस कुएं पर हम पापा के साथ पानी खींचकर मुंह धोते थे। ये हैंडपंप पापा ने लगवाया था। इस खेत के गन्ने हम खुद उखाड़ कर खाते थे। इस आम और सामने वाले अमरूद के फल तो हमने किसी और को खाने ही नहीं दिए। बरसात की हरियाली चारों ओर बिखरी पड़ी थी। ठंडी ठंडी हवा ने रोहित का मूड ठीक कर दिया। बच्चों से उत्साहित देवयानी की ओर देख वो हल्के से मुस्कुरा दिया। Thanks God, तुम्हारे चेहरे पर हंसी तो आई। देवयानी खुश थी।
अपने घर के सामने पहुंच देवयानी कुछ देर के लिए अपने को भूल सी गई। जीवन के ग्यारह वर्ष उसने उसी घर में बिताए थे। आज भी दीवारों पर मां के बनाए चित्र धूमिल होकर भी देवयानी की स्मृति में चमक रहे थे। कार रुकते ही लाठी टेकते चौधरी काका के साथ पूरा गांव उमड़ पड़ा। चौधरी काका के पांव छूती देवयानी की आंखें भर आईं। सुगना बुआ, रमा काकी देवयानी को सीने से लगा रो पड़ी। एकदम अपनी मां जैसा रूप पाया है। हमारी कल्याणी को क्यों नहीं लाई बिटिया? आंचल से आंसू पोंछती रमा काकी ने पूछा। मां ठीक है, जल्दी ही आप सबसे मिलने आएंगी। बुआ, शन्नो बसंती कैसी हैं? अरे उन सबकी शादी हो गई, अपने अपने घर में खुश हैं, तुझसे मिलने आ रही होंगी, जमुना चाची ने सूचना दी। तेरे साथ तेरा दूल्हा है देवयानी? सुगना बुआ ने धीमे से पूछा। बुआ के धीमे से पूछे गए सवाल ने देवयानी के कान तक लाल कर दिए और रोहित के चेहरे पर शैतान मुस्कान तैर गई। नहीं बुआ, ये हमारे सीनियर डॉक्टर रोहित हैं। दोनों के लिए हर घर से खाना आया था। सब उन्हें अपना भोजन खिलाने की कोशिश कर रहे थे। रोहित उनके आतिथ्य से अभिभूत था। देवयानी के लिए घर में सभी जरूरी सामान की व्यवस्था कर दी गई थी। पिता की मेज कुर्सी की मरम्मत कराकर नया सा कर दिया गया था। अमर बेटे ने हमें जो राह दिखाई, हमने उस पर अमल करने की कोशिश की है बेटी। अब गांव में बिजली पानी की कोई कमी नहीं है। स्कूल में एक तुम्हारी उम्र की मास्टरनी आई है, बहुत अच्छी लड़की है, गदगद कंठ से चौधरी ने कहा। ये तो बहुत अच्छी बात है काका, मैं जल्दी ही स्कूल जाकर टीचर से मिलूंगी। रोहित के वापस जाते वक्त देवयानी अचानक उदास हो आई। लगा कोई अपना अभिन्न उसे अकेला छोड़कर जा रहा है। तुम आते रहोगे ना रोहित? तुम कहो तो हमेशा के लिए तुम्हारे साथ ही रह जाऊं, मुस्कुराते रोहित ने कहा। फिर वही बात, ठीक है जाओ, पर मां की खोज खबर लेते रहना प्लीज। ये भी क्या कहने की बात है, वो मेरी भी तो मां है, गंभीर रोहित ने कहा। सॉरी, गलती हो गई। देवयानी ने अपने को काम में पूरी तरह डुबो लिया। सुबह से देर रात तक वो रोगी देखती, घरों में जाकर औरतों को सफाई की शिक्षा देती। सब देवयानी को आशीष देते ना थकते। अचानक एक दिन देवयानी के सामने उसकी सहेली सुष्मिता आ खड़ी हुई। देवयानी खुशी से लगभग चीख उठी, सुशी तू यहाँ? हाँ देवयानी, मैं यहाँ स्कूल में टीचर हूँ। ठीक कहा जाता है, दुनिया बहुत छोटी है, मैं तो तुझे खो ही चुकी थी।
एक बात बता, तू इस गांव में क्यों आई? देवयानी विस्मित थी। लंबी कहानी है देवयानी, इतवार को स्कूल बंद रहेगा, घर आ जाना, वहीं बैठकर बातें करेंगे। हाँ, खाना मेरे साथ ही खाना। जरूर सुशी, अब तो इतवार का इंतजार कर पाना मुश्किल होगा। तुझे देखकर कितनी खुशी हो रही है बता नहीं सकती। ठीक है, मैं चलती हूँ, तू अपना काम कर। इतवार को जल्दी से नहा धोकर देवयानी सुष्मिता के घर पहुंच गई। सुष्मिता का घर स्कूल कंपाउंड में ही था। खपरैल के दो कमरों वाले घर को सुष्मिता ने सादगी से सजा रखा था। देवयानी को वो घर बहुत अच्छा लगा। घर के काम करने के लिए एक हंसमुख लड़की कमली को देख देवयानी को पारो याद आ गई। चाय पीती देवयानी ने अपना सवाल फिर दोहराया, सुष्मिता इस गांव में क्यों आई? बड़ी गंभीरता से सुष्मिता ने अपनी बात कही, मेरे पिता की इस गांव में डॉक्टर की तरह पहली पोस्टिंग थी। उनके घर एक आदिवासी लड़की महुआ खाना बनाने आती थी। महुआ के भोलेपन पर पिता रीझ गए और अपनी सीमा तोड़ दोनों एक हो गए। बात कहती सुष्मिता चुप हो गई। फिर क्या हुआ सुशी, क्या तेरे पिता ने महुआ से शादी कर ली? अगर ऐसा होता तो मैं अपने पिता पर गर्व करती, पर वो तो कायर निकले। महुआ ने जब उनसे अपनी मां बनने की बात बताई तो पिताजी रातों रात गांव छोड़कर शहर चले गए। ओह, फिर महुआ का क्या हुआ सुशी? महुआ पिताजी के घर के सामने बैठी उनका इंतजार करती रही। उसका मानसिक संतुलन बिगड़ गया। विक्षिप्तावस्था में ही उसने एक बेटी को जन्म दिया। एक दिन महुआ मृत पाई गई और उसकी बेटी गायब थी। ये तो बड़ी करुण कहानी है सुशी, तुझे ये सब किसने बताया? देवयानी उदास थी। पिताजी की मृत्यु के बाद उनकी डायरी मिली। वो भी अपने कृत्य पर शर्मिंदा थे। तू तो जानती है मेरा कोई भाई नहीं। पिता के अन्याय का प्रायश्चित तो मुझे ही करना है। इस गांव की लड़कियों में महुआ की बेटी और अपनी बहन को खोजती हूँ देवयानी। सुष्मिता का कंठ भर आया। तू डॉक्टर बनकर भी तो यही कर सकती थी सुशी। तेरे पापा तो तुझे डॉक्टर बनाना चाहते थे ना? हाँ देवयानी, पिताजी को दंड तो नहीं दे सकती थी, पर उनकी इच्छा पूरी ना कर एक तरह से उन्हें दंडित ही तो किया है देवयानी। देवयानी विस्मय से सुष्मिता के दृढ़ चेहरे को देखती रह गई। खाने का स्वाद ही जैसे बिगड़ गया। घर लौटकर देवयानी सोचती रह गई, कहाँ होगी महुआ की बेटी? ना जाने किसके हाथ वो नन्ही बच्ची पड़ी होगी। अपने पिता पर देवयानी को गर्व हो आया। परिवार से निष्कासन सहकर भी उन्होंने मां को अपनाया। सुष्मिता के प्रति उसके मन में अभिमान था। पिता की भूल का प्रायश्चित कर वो पुत्र का कर्तव्य निभा रही थी। अचानक एक दिन कल्याणी के साथ रोहित गांव आ पहुंचा। कल्याणी से लिपट देवयानी रो पड़ी। हे ब्रेव गर्ल, ये आंसू कैसे? मां आई है तो खुशी मनाओ। रोहित ने मजाकिया अंदाज में कहा तो देवयानी हंस पड़ी।
Thanks रोहित, माँ को लाकर तुमने बहुत अच्छा काम किया है। तो मेरा इनाम मिलेगा? क्या इनाम चाहिए? पहले वादा करो, जो मांगू दोगी। चलो वादा किया, पर ऐसी चीज मत मांग बैठना जो ना दे सकूं। ये गांव है समझे? मंजूर, वही मांगूंगा जो तुम, सिर्फ तुम दे सकती हो। ठीक है, मांग कर देखो, जरूर मिलेगा। मुझे स्वीकार कर लो देवयानी, मैं तुम्हारे बिना अधूरा हूं। तुम इस गांव को अपनी कर्म भूमि बनाए रखो, मुझे कोई ऐतराज नहीं है। जब समय मिलेगा हम मिलते रहेंगे। ये तो तुमने ऐसी चीज मांग ली जिसे मैं पहले ही अस्वीकार कर चुकी हूं। अभी तुमने वादा किया है, जो चाहूंगा मिलेगा। मां साक्षी है, अब तुम वादा नहीं तोड़ सकती। रोहित ठीक कह रहा है देवयानी, मुझे खुशी है तूने अपनी सेवा से गांव वालों का दिल जीत लिया है। जिंदगी में और भी दायित्व पूरे करना तेरा फर्ज है। रोहित से अच्छा पति नहीं मिल सकेगा। अच्छा, ये तुम दोनों की मिली भगत है, इसीलिए रोहित तुम्हें यहां लाया है। जी हाँ, एक बिगड़ी हुई लड़की को उसकी मां ही संभाल सकती है। ठीक कहा ना माँ? कल्याणी की मुस्कान पर देवयानी चिढ़ गई। वाह माँ, कुछ ही दिनों में बेटी को भुलाकर बेटे को अपना बना लिया। अब ये तो बेटे के गुण पर निर्भर करता है। मैं एक समझदार सुलझा हुआ बेटा हूं। ठीक है, अपने मुंह मियां मिट्ठू, आत्म प्रशंसा से बड़ा दुर्गुण दूसरा नहीं, जानते हो ना? चलो, तुम वादा तोड़कर तो हार ही गई। नहीं रोहित, मेरी बेटी वादा कभी नहीं तोड़ सकती। ये गुण इसे अपने पिता से विरासत में मिला है। ठीक कहा ना देवयानी? माँ, तुम भी अब इमोशनली ब्लैकमेल कर रही हो। मुझे सोचने का वक्त चाहिए। हाँ, कल जिला कलेक्टर का गांव का दौरा है, मुझे अपने स्वास्थ्य केंद्र को ठीक करना है। वाह, इस काम में तो मैं भी तुम्हारी मदद कर सकता हूँ। चले। दूसरे दिन कलेक्टर के रूप में जो युवक कार से उतरा, उसका चेहरा देवयानी को बहुत परिचित लगा। नाम सुनते ही देवयानी की स्मृति में गोपाल नाम का वो लड़का कौंध गया जिसकी पीठ पर बैठ वो घंटों गांव के चक्कर लगाती थी। गोपाल भैया, आप गोपाल भैया हैं ना? मेरी याद है, मैं देवयानी, अमरकांत जी की बेटी। देवयानी, तू इतनी बड़ी हो गई। जब मुझे पता लगा गांव में देवयानी नाम की डॉक्टर आई है, तब से मन में तुझसे मिलने की इच्छा थी। पापा ठीक कहते थे, आखिर तुम कलेक्टर बन ही गए। ये सब उन्हीं का प्रताप है। बचपन से कुछ कर गुजरने की इच्छा उन्होंने ही पैदा की थी। माँ कैसी है देवयानी? माँ अब एक शक्ति संपन्न महिला बन गई है। आज वो यहाँ आई हुई है, मिलोगे? उनके चरण छुए बिना कैसे जा सकता हूँ? तुम्हारा स्वास्थ्य केंद्र देखकर बहुत खुशी हुई। जो भी सामान चाहिए मैं व्यवस्था करा दूंगा। तुम्हारी सहायता के लिए जल्दी ही दो नए डॉक्टर भी आने वाले हैं। ये तो बड़ी अच्छी बात है। गांव के स्कूल में मेरी सहेली सुष्मिता टीचर है, उसकी भी मदद कर देना भैया।
तुम सुष्मिता जी को जानती हो? मैं पहले से ही उनकी मदद करता आ रहा हूँ। तुमने देखा नहीं स्कूल की इमारत और फर्नीचर कितना अच्छा है। जब तुम छोटी थी तो टाट की दरी पर बच्चे बैठते थे। गोपाल हंस पड़ा। कल्याणी के पांव छू गोपाल ने आशीर्वाद पा लिया। पुरानी यादों में काफी रात हो गई। कल्याणी के अनुरोध पर गोपाल ने खाना भी खा लिया। रोहित का परिचय पाकर गोपाल हल्के से मुस्कुरा दिया। देवयानी के कान में धीमे से कहा, कॉन्ग्रेचुलेशंस, अच्छी पसंद है। देवयानी फिर लाल पड़ गई। कल्याणी और देवयानी से विदा लेते गोपाल ने कार स्कूल की ओर मोड़ दी। सुष्मिता उसे आया देख चौंक गई। कहिए, स्कूल कैसा चल रहा है? सुना है शाम को खाली वक्त में आप औरतों को भी पढ़ाती हैं। मुस्कुराते गोपाल ने पूछा। जी, वक्त तो काटना ही पड़ता है। अगर कुछ और सुविधाएं मिल जाती तो अच्छा होता। कुछ संकोच से सुष्मिता ने कहा। आप हुक्म कीजिए, सब कुछ आ जाएगा। आप जैसी टीचर का होना गांव वालों का सौभाग्य है। शुक्रिया। यहाँ के लोगों से जो प्यार और अपनापन मिला है वो मेरी भी तो खुशकिस्मती है। आप तो बहुत कुछ डिजर्व करती हैं सुष्मिता जी। आज चलता हूँ, आता रहूंगा। यहाँ मेरी मुंह बोली बहन देवयानी आपकी सहेली है। आपका वक्त उसके साथ अच्छा बीतेगा। बाय। रोहित के साथ शहर लौटती कल्याणी ने देवयानी को अकेले में बहुत समझाया। अब वो सेटल हो चुकी है। स्वास्थ्य केंद्र में भारी भीड़ के बीच भी देवयानी के चेहरे पर थकान का चिन्ह तक नहीं आता। अब उसे रोहित के प्रस्ताव पर गंभीरता से विचार करना चाहिए। रोहित को छोड़ना सबसे बड़ी गलती होगी। कल्याणी की बातों में सच्चाई थी। अकेला जीवन काटने में उसके साथ उसकी बेटी देवयानी थी, पर देवयानी के सामने कौन है? माँ के चले जाने के बाद देवयानी सोच में पड़ गई। इतने दिनों में वो जान गई थी रोहित ने उसके दिल पर अधिकार कर लिया था। वो मन ही मन उसे चाहने लगी थी। सुष्मिता के सामने जब उसने मन की बात रखी तो उसने भी कल्याणी की ही बात का समर्थन किया। अगर रोहित को देवयानी के गांव में रहने पर आपत्ति नहीं तो देवयानी के पास उसका प्रस्ताव ठुकराने का क्या कारण हो सकता है? बड़े संकोच से सुष्मिता ने बताया, गोपाल ने उसके सामने भी विवाह का प्रस्ताव रखा है। वो सुष्मिता से अक्सर मिलता रहा है। देवयानी खुशी से सुष्मिता से लिपट गई। अब वो उसे भाभी कहेगी। सुष्मिता ने कल्याणी के पास देवयानी के रोहित के साथ विवाह की स्वीकृति भेज दी। खत पाते ही रोहित और कल्याणी आ पहुंचे। देवयानी ने गोपाल को भी फोन करके बुला लिया। पूरी बात सुनते ही गोपाल ने एक शर्त रख दी, अपनी बहन की शादी के लिए मेरी एक शर्त है, देवयानी की बारात इसी गांव में आएगी। ये गांव देवयानी के पिता की कर्म भूमि थी और अब देवयानी का भी कर्म क्षेत्र है। सौ बार मंजूर है साले साहिब, कहिए तो बारात चांद तक ले जाऊं।
एक शर्त मेरी भी है। गोपाल भैया को हमारी सुष्मिता से शादी करनी होगी। ये शादी माँ के घर से होगी। देवयानी ने मुस्कुराते हुए गोपाल की मनचाही शर्त रख दी। शर्त मंजूर की जाती है, पर पहले शादी बहन की होनी चाहिए, वरना ननद भाभी में झगड़ा होगा। ननद के ससुराल जाने के बाद कोई खतरा नहीं रह जाएगा। गोपाल के परिहास पर सब हंस पड़े। गोपाल के साथ पूरा गांव देवयानी की शादी की तैयारियों में जुट गया। सात आठ दिन पहले से रात रात भर नाच गाकर औरतों ने गांव को गुलजार कर दिया। कल्याणी के अनुरोध पर देवयानी के बाबा दादी और शशिकांत भी विवाह में सम्मिलित होने आ गए। देवयानी का सम्मान देख उनका हृदय गर्व से फूल उठा। अमर की लोग पूजा करते थे। सरस्वती के मन का मैल दूर हो गया। देवयानी को सीने से लगाकर वो रो पड़ी। ये वही लड़की थी जिसे एक ग्लास दूध को उन्होंने तरसाया था। बाबा दादी का प्यार पाकर देवयानी की आंखों से भी गंगा जमुना बह निकली। नियत दिन धूम धड़ाके के साथ रोहित की बारात आई। मेडिकल कॉलेज के बहुत से साथी बारात में भंगड़ा करते नाच रहे थे। नीता भी शादी में शामिल होने आई थी। गांव वालों के आतिथ्य ने बारातियों को गदगद कर दिया। देवयानी और रोहित परिणय सूत्र में बंध गए। गांव की परंपरा अनुरूप उनकी मधुयामिनी गांव में ही संपन्न होनी थी। सुष्मिता ने बेले और रजनीगंधा की लड़ियों से कमरा सजाया। गोपाल ने धीमे से पूछा, हमारी सुहागरात में हमारा कमरा कौन सजाएगा? अपनी पसंद बता दो, पहले से ही तैयारी करा लूंगा। धत, हम बात नहीं करेंगे। सुष्मिता लजा गई। जिंदगी भर साथ रहना है, क्या मौन व्रत रखोगी? गोपाल हंसता हुआ चला गया। सूर्योदय की चिड़ियों की चहचहाट ने देवयानी और रोहित को जल्दी जगा दिया। दूर कहीं कोयल बोल रही थी। आम्र मंजरियों से सुवासित हवा उन दोनों को छू गई। आंखें खोल रोहित ने देवयानी को अपने बाहुपाश में जकड़ना चाहा, पर देवयानी छिटक गई। तुमने कभी गांव की भोर देखी है रोहित? यहाँ का सवेरा कोयल में बोलता है, सुन रहे हो? मैं तो बस अपनी देवयानी को देख सुन रहा हूं। इधर मेरे पास आओ प्लीज रोहित, थोड़ी देर को इस खिड़की के पास आ जाओ। तुमने ऐसा सूर्योदय कभी नहीं देखा होगा। जबरन रोहित को बिस्तर छोड़ उठना पड़ा। पूरब से चमकता लाल सूरज उभरता आ रहा था। गांव जैसे लाल सुनहरे रंग में रंग गया था। जानते हो रोहित, जब मैं छोटी थी सूरज को मुट्ठी में पकड़ने की जिद करती थी। तब पापा कहते थे, अगर अपनी शक्ति और अपने पर विश्वास रखो तो सूरज जरूर मुट्ठी में आ जाएगा।
पापा की उस बात का मतलब समझती हो देवयानी? सच, उनका कहना कितना सार्थक था। क्या मतलब था रोहित? भोलेपन से देवयानी ने पूछा। उनके कहने का मतलब यही था, अपने विश्वास और मेहनत से अपने लक्ष्य पा लेने का अर्थ सूरज को मुट्ठी में कैद कर लेना ही तो होता है। आज उनकी देवयानी ने सचमुच सूरज को अपनी मुट्ठी में कैद कर लिया है। तुम कितने अच्छे हो रोहित, पापा की बात की व्याख्या कितनी अच्छी तरह की है। शायद मैं उनकी बेटी होकर भी उनकी बात नहीं समझ पाई। अरे, उनकी बेटी तो स्वयं चमकता सूरज है, जिसका उजाला दूर दूर तक फैल रहा है। प्यार से देवयानी की ठोड़ी उठाकर रोहित ने कहा। देवयानी ने शर्माकर रोहित के सीने में सिर छिपा लिया। उगते सूर्य की रश्मियां कमरे में अनुराग का रंग छिटका गईं। अभी आपने डॉक्टर पुष्पा सक्सेना जी का लिखा उपन्यास सुना। अब मुझे आज्ञा दीजिए, फिर आऊंगी। धन्यवाद।